So yes, hey to all, कैसे हो तुम सभी लोग? I hope so you guys are very good. आज के यार इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं तुम्हारा चैप्टर Work Power Energy। अच्छा, इस चैप्टर को मैंने बहुत पहले रिकॉर्ड कर दिया था, अभी मैंने जो ना लेकर के इसको स्प्लिट किया है और इसमें से जितने भी ऐसे पोर्शंस थे जिनको हटाना ज़रूरी था वो मैंने हटा दिए। इस चैप्टर में अभी हम बढ़िया तरीके से टू the point एकदम मस्त तरीके से समझने वाले हैं तुम्हारे चैप्टर Work Power Energy को। And the best thing is कि यहाँ पर हम जो है ना लेकर के प्रैक्टिकल एग्जाम्पल्स के थ्रू इस चैप्टर को कर रहे होंगे। So if you are watching this video, it's my request यार एंड तक देखना। I can give you this assurity कि भाई इसके आगे जितने भी चैप्टर्स होंगे ना फिजिक्स के, आप सारे के सारे लेक्चर्स जो है ना प्रणय भैया के देख रहे होगे। This is my like, मैं इस बात की जो ना तुमको गारंटी दे सकता हूँ, ठीक है। तो अभी जो ना हमको इस वाले लेक्चर को एंड तक देखना एकदम अच्छे तरीके से। I want just that कि भाई तुम जो ना अच्छे तरीके से इसको एकदम एंड तक देख रहे हो। टिल then मैं तुमको एक बहुत ही ज्यादा जरूरी चीज के बारे में बताना चाहता हूँ, which is Board Saviour Series। इसमें सिर्फ हंड्रेड सीट्स के लिए हमने, यानी अब वो तो बची भी नहीं है, ठीक है, सिर्फ हंड्रेड सीरीज लाइक सीट्स के लिए जो ना हमने एक कूपन कोड रन किया है, लास्ट हंड्रेड सीट्स। यहाँ पर तुम वन ऑन वन इंटरेक्टिव तरी, लाइक तरीके से जो ना लेकर के पढ़ सकते हो, बहुत ही बढ़िया तरीके से, ठीक है। So if you guys want study from this, तुम इससे पढ़ सकते हो अच्छे तरीके से एकदम। और इससे प्लीज यार मैं चाहता हूँ कि तुम पढ़ो, क्योंकि देखो यहाँ पर classes one on one interactive है, नोट्स, डीपीपीज, हर एक चीज तुमको मिल जाएगी। दो बार का सिलेबस कंप्लीशन है। So you guys can enroll. इसमें मैं कोई प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ क्योंकि ऑलरेडी सीट्स बहुत कम है। If you want to enrol, तुम्हारे लिए लिंक जो ना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ड्रॉप कर दी गई है। साथों साथ में एक चीज और बता दूं कि अगर तुम एनरोल कर रहे हो तो अगर तुमको कोई भी क्वेरीज है तो तुम काउंसलर से कनेक्ट कर लेना। अभी हम चलते हैं लेक्चर्स की तरफ।
यहाँ पर सबसे बड़ी बात वही है कि भाई साहब एक कमिटमेंट करनी होती है खुद से लेकर के कि नहीं हम तो कंप्लीट करके रहेंगे। तो वही एक जो ना लेकर के एक अकड़ू, तुम समझ रहे हो, एक एटीट्यूड बना लेना है, ठीक है। चलो स्टार्ट करें। यस सर। तो if you all start, अब देखो यार सबसे पहले तो लेकर के वर्क, काम होता क्या है, what is work actually, ठीक है, काम होता क्या है भैया। अब जो है ना लेकर के मैं तुम्हारे को इन द सिंपल टर्म समझाऊं। देखो बेसिकली देखो यहां से देखना, एक यहां पर शायद मैंने मीम डाली थी जहां तक I remember. क्या ये जेनजी बालक जो है ना अखबार पढ़ के कोई काम कर रहा है, जल्दी से मेरे को ये बताओ। मतलब ये जो जेनजी बालक खड़ा लाइक खड़ा हुआ है ना, ये कोई काम कर रहा है ऐसे खड़े होके? So like I am here, मैं यहां पर से जो ना खड़ा हुआ हूं, मैं फोन चला रहा हूं, एक घंटे मैंने कॉन्स्टेंटली फोन चलाया ऐसे खड़े खड़े। I am not moving, I am not doing anything, I am just standing over here, my like foots are fixed, ठीक है, इन द ग्राउंड। तो भाई अब क्या है, क्या मैं कोई काम कर रहा हूं? नहीं, मैं कोई भी काम नहीं कर रहा हूं, क्योंकि भैया जो फिजिक्स है ना, फिजिक्स के थोड़े से उल्टे लफड़े चलते हैं। फिजिक्स ये कहता है कि जब भी कोई काम हो, ठीक है, वर्क के लिए हमेशा डिस्प्लेसमेंट जरूरी है, बॉडी शुड डिस्प्लेस। काम तभी होगा जब बॉडी की इनिशियल और बॉडी की फाइनल पोजीशन सेम ना हो, ठीक है। तो मेरी एक बात को लाइक और याद रखना कि बेसिकली मैंने क्या बोला, बेसिकली कि यहां से डिस्प्लेसमेंट चाहिए, डिस्टेंस भी नहीं।
ऐसा भी नहीं है कि मान लो अगर ये बंदा होता, ठीक है, अब ये इधर से एक ए पोजीशन से स्टार्ट करता, ऐसे एक बी पोजीशन तक जाता, ठीक है, फिर वहां से एक सी पोजीशन तक जाता, फिर उसके बाद में लेकर के ये डी पोजीशन पे आ जाता, जो कि लेकर के फिर यहां से ये ए पे वापस चला जाता। तो what do you think, इसने कोई काम किया? नहीं। अगेन इसमें लाइक कोई भी काम नहीं हुआ, क्योंकि इसने स्टार्ट भी यहीं से किया था और इसका एंड भी यहीं पर हो गया। तो कभी भी अगर स्टार्टिंग और एंडिंग पोजीशन सेम है तो फिर तो डिस्टेंस हुआ है भाई, डिस्प्लेसमेंट तो हुआ ही नहीं। डिस्प्लेसमेंट होता ही वही है कि आप अपनी स्टार्टिंग और एंडिंग पोजीशन जो ना लेकर के आपकी डिफरेंट हो। इसको अगर सिंपल सिंपल समझे तो कुछ इस तरीके की बात हम लोग कर रहे हैं कि अगर आप इधर से निकले हो तो आप कहीं और ही जाना चाहिए, ठीक है, ये हो जाता है तुम्हारा लेकर के डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। और अगर मैं वैसे बात करूं so this is the distance covered, ये जो तुम प्रॉपर यहां से पूरा देख रहे हो ना, ये यहां से यहां तक, ठीक है, ये हो जाएगा तुम्हारा डिस्टेंस कवर्ड, ठीक है। लेकिन अगर मैं वहीं बोलूं कि भैया कुछ ऐसा हो पाथ कि लाइक वो इधर से स्टार्ट हुआ और इधर पे जाकर के वापस इधर मिल गया, तो भैया ये क्या हो रहा है कि इधर से ही स्टार्ट हुआ, इधर पे ही खत्म हो गया, तो ऐसे में तो it's not possible कि कोई काम हुआ हो, ठीक है। तो अगर हम सिंपल सिंपल समझे और वापस से पीछे जाए, ठीक है, अगर हम वापस से पीछे आते हैं और हम सिंपल समझते हैं कि भाई साहब बात क्या हो रही है, so work is only said to be done, ठीक है, लाइक जब लेकर के तुम्हारी जो बॉडी है ना, वो बेसिकली कोई भी एक बॉडी है, उस पर जब भी कोई भी फोर्स लगाया जा रहा है तो इसकी वजह से ये क्या कर जा रही है, डिस्प्लेस कर जा रही है। तो इस केस में ही जो ना सिर्फ तो सिर्फ वर्क होता है, समझ गए, सिर्फ इस केस में जो ना लेकर के वर्क हो रहा होता है। तो बेसिक बेसिक सी वर्क की हमको कुछ कुछ बातें समझ में आई। दैट देखो, first of all work is any physical और mental activity which one does to perform daily task. However in scientific like parlance, work is done when a force produces motion in an object. The amount of work depends on two factors, ठीक है, जो वर्क डब्ल्यू होता है वो दो फैक्टर्स पे डिपेंड करता है, एक तो जो बॉडी पर फोर्स लगाया गया है तो एफ, दूसरा लेकर के बॉडी कितना डिस्प्लेस हुई तो इनटू एस, ठीक है। तो ये एस क्या है, the displacement through which the body moves, ठीक है। सो वर्क की अगर मैं बात करूं so that's basically equal to force into displacement. और याद रखना काम हमेशा एक स्केलर क्वांटिटी होता है, ठीक है, जो वर्क होता है ना बेसिकली वो हमेशा क्या होता है, एक स्केलर क्वांटिटी होता है। क्या होता है, एक स्केलर क्वांटिटी होता है, ठीक है। चलो गोइंग फॉरवर्ड अगर मैं आगे बढ़ूं, ठीक है, so if I just proceed, ठीक है, सो बेसिकली यार देखो अभी लेकर के तुम्हारे जो ना तुमको एक वर्क की लेकर के बेसिकली क्या बनानी पड़ेगी, एक एक्सप्रेशन बनानी पड़ेगी। अब तुम सोच रहे होगे हैं एक्सप्रेशन, ऐसा भी कुछ होता है? हाँ सर होता है। देखो लेट सपोज यहां पर से एक ये पॉइंट है, समझना मेरी बात को अच्छे तरीके से। अब तुम एक बॉडी है, ठीक है, चलो मान लो, ठीक है, मैं किसी भी एक बॉडी पर जो ना लेकर के फोर्स लगा रहा हूं ऐसा, ठीक है, ये मेरा फोर्स का डायरेक्शन, मतलब मैं ऐसा फोर्स लगा रहा हूं, कोई भी एक बॉडी इधर पे रखी हुई है, ठीक है, तो मैं इसमें ऐसा फोर्स लगा रहा हूं, ठीक है, मैं इसमें ऐसा फोर्स लगा रहा हूं, ठीक है, तो ये हो गया, तो this is my force, मैं इसमें ऐसा फोर्स लगा रहा हूं, लेकिन ये बॉडी जो ना, ये जो है ये ऐसी सीधी सीधी मूव कर रही है, तो ये बॉडी जो है मेरी बेसिकली कुछ इस तरीके से डिस्प्लेस कर रही है। So there is a angle, ये क्या आ गया, एक एंगल थीटा आ गया between the force फोर्स का डायरेक्शन एंड द डिस्प्लेसमेंट का डायरेक्शन। तो ये लेकर के जो एंगल थीटा आया ना, अब इसके साथ में वर्क की एक्सप्रेशन बनेगी। तो वर्क अभी हमारा ओरिजिनली क्या होता था, work originally was F S, ठीक है। लेकिन अब हम क्या करेंगे, यहां पर से इस थीटा का कोसाइन यहां पर रख देंगे। अब देखो ये चीज तुम्हें आती नहीं है, तुम क्लास इलेवेंथ में पढ़ोगे कि जब तुम जो ना इनके तोड़ोगे ऐसे लेकर के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स को, ठीक है, जब तुम इसको लाइक प्रॉपरली तोड़ा करोगे। लेकिन अभी के लिए मैं अगर तुमको सिंपल सिंपल बता दूं तो इसको निकालने के लिए we will just do it like F S cos theta, ठीक है। तो हम यहां से रखेंगे थीटा का कोसाइन, ठीक है। तो ये एक बेसिक सी बात समझ गए है ना भाई। एक सेकंड रुकना, क्यों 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 मैं एक सेकंड, क्यों भाई कोई लाइक ये हो रहा है क्या, बफरिंग हो रही है कोई? क्यों गाइस कोई बफरिंग वगैरह हो रही है क्या? I am just asking. नहीं हो रही ना? चलो एक काम करो, आ, कोई मॉडरेटर अगर अभी अलाइव है, जितने ही बंदे ये बफरिंग वाला सिंबल भेज रहे हैं ना इमोजी, इन सबको ब्लॉक कर दो, सबको ए टू जेड बिल्कुल धड़ाधन बिना कुछ सोचे समझे ब्लॉक कर दो। इफ यू आर थिंकिंग कि बेटा ये करके तुम कुछ भी कूल दिख रहे हो या फिर कुछ ऐसा, ठीक है, मैं सच बता रहा हूं, अभी तुम जो है ना जमीन में खड़े हुए हो, सच बता रहा हूं बिल्कुल। अभी अभी तुमने जो होता है ना कुछ कूल करके दिखाना, तुमने अभी उसका जो ना सी भी नहीं समझा है, ठीक है, आ रहा है समझे, लाइक समझ रहे हो ना अच्छे तरीके से? चलो ठीक है, चलो so let's get ahead with this, ठीक है। तो अपन ने ये समझ लिया कि भैया दिस इज द वर्क की एक्सप्रेशन, ये आ गई भैया अभी अपने वर्क की एक्सप्रेशन, ठीक है। अब समझना, ठीक है, तो यहां पर से अब देखो कुछ कुछ चीजों को अपन समझेंगे, ठीक है, अपन अब कुछ कुछ चीजों को समझेंगे, ठीक है। अपन बस इतनी सी बात अभी समझ चुके हैं कि हमारी जो वर्क की एक्सप्रेशन है that is basically equal to F S cos theta, ठीक है। अब मैं बोलता हूं जो सबसे पहला केस वन आता है, ठीक है, कि मेरा लेकर के जो डिस्प्लेसमेंट है वो लेकर के इस डायरेक्शन में हो रहा है और सेम मेरा फोर्स। भैया इसकी एग्जाम्पल दे दो जरा। मैंने बोला एक फुटबॉल रखी हुई है, वो ऐसी रखी हुई है, तुमने उसमें लात मारी कुछ लाइक इस तरीके से, ये फुटबॉल है चलो ऐसे रखी हुई है मान लो यहाँ पर, ठीक है। तो यहां से तुम देखोगे कि ये सीधी सीधी मूव करेगी ऐसे, ठीक है, प्लस लेकर के मतलब एक ऐसी फुटबॉल रखी हुई है, तुमने लात ऐसे फोर्स लगाया और सेम ये आगे ऐसे बढ़ गई जमीन पर ही, तो ये तो सेम सेम हो गया, ठीक है। तो मतलब ये दोनों ही एक सेम डायरेक्शन में है, ठीक है। तो इस केस में क्या होगा तुम समझना, हमारा जो है ना लेकर के वर्क की एक्सप्रेशन क्या होगी। अच्छा एक चीज और देखो, यहां पर जो थीटा है ना, थीटा बेसिकली मेरा क्या हो जाएगा, theta is going to be zero degree, कोई एंगल ही नहीं बनेगा, है ना, यहां पर से मेरा कोई एंगल ही नहीं बना। तो जो मैं अगर बात करूं एफ एस कॉस थीटा की, ठीक है, तो मेरा यहां पर से क्या हो जाएगा, F S cos zero degree basically, क्योंकि भाई साहब यहाँ कोई एंगल ही नहीं बना। उस हिसाब से अगर मैं बात करूं तो कॉस जीरो डिग्री तुमको पता होना चाहिए वन होता है, तो एफ एस हो जाएगा F S into one which is basically equal to F S only, ठीक है। तो मेरा वर्क की एक्सप्रेशन यहां पर क्या होगी, एफ एस होगी। और ये केस में चीज है जो तुम्हारा वर्क आता है ना, work is like said to be maximum, ठीक है, work is said to be maximum, ठीक है। Then उसके बाद में केस टू की बात करते हैं, चलो अभी आओ अपन, ठीक है। So talking about the case two, अब ये क्या कह रहा है कि भाई साहब अपन फोर्स लगा रहे हैं कुछ ऐसा, ठीक है, चलो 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 डिफरेंट डिफरेंट चीज की बात करते हैं। लेट सपोज हम फोर्स लगा रहे हैं भैया ऐसा, ठीक है, और तुम्हारे पास में जो डिस्प्लेसमेंट हो रहा है वो हो रहा ऐसा, तो यहां से ये जो थीटा हुआ ना ये तो हो गया 90 डिग्री। तो इस हिसाब से अगर अपन वर्क की बात करेंगे so that's going to be F S cos 90 degree, और कॉस 90 डिग्री तुमको पता ही है ये क्या होता है, बेसिकली जीरो होता है, तो एफ एस इंटू जीरो, ठीक है, तो ये क्या आ जाएगा जीरो। वर्क अपना ऐसे में जीरो होगा, क्यों होगा? अच्छा एक चीज और रखना, ये जब जीरो होगा तब इसको अपन बोलेंगे मिनिमम, ठीक है, इस केस में मिनिमम होता है। कैसे, आ जाओ मैं समझाता हूं। सो बेसिकली अगर इस केस में तुम बात करोगे, जहां मैं कह रहा हूं भैया इसका एग्जाम्पल की बात कर रहे हैं अभी अपन, ठीक है, कि मतलब फोर्स अपन ऐसे लगा रहे हैं और डिस्प्लेसमेंट ऐसे हो रहा है, तो यहां से जो ना लेकर के अपने थीटा एंगल जो है बेसिकली 90 डिग्री आ रहा है, 90 डिग्री आ रहा है। अच्छा बहुत बढ़िया। तो बेसिकली अगर अपन वर्क निकालेंगे so that's going to be F S cos 90 degree, so that's going to be F S zero, तो ये क्या आ जाएगा जीरो, ठीक है। तो अगर ये जीरो आ ही गया है तो अब मैं बोलूंगा एक छोटी सी बात समझो, इसका रियल लाइफ एग्जाम्पल क्या होगा। एक कुली होता है, कुली के सर पे एक लोड होता है, इस लोड का वेट ऐसे नीचे को आ रहा होता है, तो उसका जो वेट की वजह से फोर्स लगता है ना वो तो ऐसा होता है, लेकिन कुली मूव ऐसे डायरेक्शन में कर रहा होता है। तो ये एक एग्जाम्पल हो गया, ठीक है, of what, of the work being zero instead of displacement happening, ठीक है। तो यानी डिस्प्लेसमेंट भले ही हो रहा है, लेकिन यार क्या करें, क्या करें, फोर्स और लेकर के तुम्हारा जो है ना लेकर के डिस्प्लेसमेंट का एंगल ही ऐसा है कि भाई साहब यहां पर से अपना जो ना जीरो वर्क डन होगा, ठीक है। चलो अच्छा, दूसरा अभी अगर मैं तीसरे केस की बात कर लूं, so now this is the case, ठीक है। तो यहां पर से लेकर के अगर अभी अपन बात करें केस थ्री की, ठीक है, अगर अभी अपन अब केस थ्री की बात करते हैं, so case three is the case जहां पर से लेकर के आ, तुम एक तरीके से बोल सकते हो, अभी उसको मैं अलग पेज पे समझाता हूं। देखो केस थ्री मेरा क्या है, समझना अच्छे तरीके से, ठीक है, कि मेरा जो वर्क है ना, ठीक है, वो होता है basically F S cos theta. तो मेरा जो लाइक फोर्स है ना वो लग रहा है ऐसा इस डायरेक्शन में, डिस्प्लेसमेंट हो रहा है भाई साहब इस डायरेक्शन में, तो इनके बीच में एंगल जो थीटा बन रहा है वो हो रहा है भैया 180 डिग्री।
हैं? तो बेसिकली लेकर के भैया कॉस 180 डिग्री तुम्हारा क्या आ जाएगा भैया, माइनस वन आता है, ये तो तुम जानते ही जानते हो। तो अगर मैं बात करूंगा वर्क की, so that's basically equal to F S minus one, तो ये तो minus F S negative work, ठीक है, तो नेगेटिव वर्क आया। अच्छा याद रखना this is not the minimum, minimum तो होता है जब वो जीरो होता है, लेकिन यहां पर अपन को नेगेटिव वर्क मिला। भैया इसका एग्जाम्पल दे देते तो मजा आ जाता। इसका एग्जाम्पल क्या होगा, मान लो एक कार है, वो आगे एक्सेलरेट कर रही है खुद को, तुम उसे पीछे से पकड़ के खींच रहे हो। अब भले ही तुम फोर्स अपना पीछे लगा रहे हो, मानना एक ये कार है, ठीक है, अब जो ना कार लेकर के अपनी बढ़िया लेकर के ऐसे आगे बढ़ रही है, पावर इसकी ज्यादा है, ये आगे बढ़ रही है, लेकिन एक इंसान क्या कर रहा है, यहां से लेकर के इसको ऐसे ऐसे खींच रहा है अपने तरफ, तो ये फोर्स लग रहा है, लेकिन डिस्प्लेसमेंट तो ऐसा ही होगा क्योंकि तुम कार को नहीं खींच पाओगे, भले ही तुम कोशिश कर रहे हो, लेकिन क्या हुआ, कार तो उधर ही को बढ़ रही है। तो यहां से क्या हुआ, तुम देख सकते हो एक, एक थीटा एंगल बन गया विच इज 180 डिग्री। तो भाई साहब भले ही तुमने लेकिन तुम फोर्स यहां को लगा रहे हो, कार उधर को बढ़ रही है, तो ये क्या हो गया, नेगेटिव वर्क डन, ठीक है, जिस डायरेक्शन में तुम कराना चाहते थे उसमें नहीं हुआ, ठीक है। चलो अच्छा, उससे ही पहले यहां पर से बोला गया if the displacement is zero then the work done is zero, this is the case when a body is performing circular motion, ठीक है। तो यहां से देखो बेसिकली अभी हमसे क्या बोला जा रहा है कि अगर सर्कुलर मोशन का केस होगा, ठीक है, ये एक नया केस है, ठीक है, केस फोर, कि भैया अगर मान लो बॉडी जो ना सर्कुलर मोशन कर रही होगी, मान लो इधर से बॉडी ने एक पॉइंट ए से स्टार्ट किया, यहां से स्टार्ट कर करा के ये जो ना वापस से पॉइंट ए पे पहुंच गई। बात क्या हुई लेकर के भैया, initial and final position, initial and final position क्या हो गई भैया, सेम हो गई, बिकॉज दिस इज सेम, तो लेकर के क्या लफड़ा हो जाएगा अब, बिकॉज लाइक ये अब सेम हो चुके हैं, ठीक है, इनिशियल और फाइनल पोजीशन अब सेम हो गए, तो इसकी वजह से क्या होगा भैया, डिस्प्लेसमेंट तो हमारा जीरो हो जाएगा। तो हमारा वर्क तो क्या होता है, एफ एस, अरे तेल लेने गया कॉस थीटा, एस ही जीरो हो चुका है, तो ये क्या हो जाएगा, F into zero into cos theta. तो मैंने बोला सारी चीजें साइड पर रखो, ये वैसे ही जीरो हो जाएगा। समझ गए, सिंपल है, है ना, समझ में आ गया, सिंपल था। चलो in the chat, I just want see के ओपी इन द चैट, ठीक है। अभी भैया देखो यार चीजें खत्म नहीं हुई। अच्छा ये अपन ने जो ना नेगेटिव वाली चीज को ऑलरेडी पढ़ लिया है। अच्छा if the body of mass moves down with like then the force of gravity और यस, तो चलो अभी हमसे एक अलग केस बता रहे हैं कि अगर एक मान लो बॉडी है वो इधर पे रखी हुई है, ठीक है, आ रहा है समझ में, आ, एक हाइट एच पर है, ठीक है, अगर एक हाइट एच पर है, ठीक है, then the force of gravity और force weight acts on the body through a displacement h, ठीक है। तो यहां पर से ये कैसे डिस्प्लेसमेंट एच करती है, मान लो अभी इनिशियली यहां पर है, ठीक है, इनिशियल पोजीशन उसकी ये है, ठीक है, जब ये टॉप पर है, ठीक है, लेकिन जब ये ग्राउंड पर आएगी, ये क्या करेगी, ग्राउंड पर आएगी, तो मैंने बोला ये गिर करके आएगी और एच डिस्टेंस ट्रेवल करेगी, डिस्प्लेसमेंट इसका क्या हो जाएगा, एच हो जाएगा, ठीक है। अब मेन चीज क्या है, इसका मास क्या है, मास है इसका लेकर के एम, ठीक है। और उसके बाद में क्योंकि ये नीचे आएगी तो ये भाई नीचे आने पे कौन सा एक्सेलरेशन मिलेगा इसे बताओ। बहुत कॉमन सवाल है ये कि जब ये नीचे आ रही होगी, ये टॉप टू बॉटम आएगी, टॉप टू ग्राउंड आएगी, इसे कौन सा एक्सेलरेशन मिलेगा बताओ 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 बताओ, कौन सा एक्सेलरेशन मिलेगा इसे जब ये नीचे आ रही होगी, बताओ बताओ। तो इसे मिल जाएगा भैया ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन, है ना, इसे तो मिल जाएगा भैया gravitational acceleration, which says that कि इस हिसाब से मैं क्या कह सकता हूं, मेरा वर्क तो क्या क्या होता है, फोर्स होता है इनटू डिस्प्लेसमेंट होता है। अच्छा डिस्प्लेसमेंट तो मैं एच निकाल चुका हूं, फोर्स मेरा क्या होता है, मास होता है इनटू एक्सेलरेशन होता है। मास मैं एम निकाल चुका हूं, एक्सेलरेशन मेरा जी आ जाएगा, तो मेरा टोटल जो वर्क आएगा वो क्या आएगा, फोर्स मेरा आ चुका है एम जी, और उसके बाद में मेरा डिस्प्लेसमेंट एच मैं पता कर ही चुका हूं into h, so that's going to be M G H. तो ये भी एक वर्क का जो ना लेकर के फॉर्मूला होता है। ये कब होता है, when a body, when a body is falling from a height, ठीक है, तब क्या होता है भैया, वर्क का फॉर्मूला है basically equal to M G H, ठीक है। ये बात समझ ली सबने, जल्दी से बता दो। चलो बहुत बढ़िया, बढ़िया, चलो बहुत बढ़िया, आगे बढ़ेंगे सर। तो अभी अगर अपन आगे बढ़ते हैं तो भैया इसको विजुअलाइज तो कराओ। तुम यही सोच रहे होगे कि ये जो आपने टपकाया है इसको टपका के दिखाओ तो, है ना, ये गिरी तो हुआ तो हुआ क्या। चलो आओ समझते हैं भाई, ठीक है। आ, मैंने शायद से इसके बाद में एक और विजुअलाइजेशन लगा रखा था, अच्छा वो विजुअलाइजेशन गायब हो गया है गेस, ठीक है। चलो ठीक है, मैं स्टिल विजुअलाइज करा दूंगा सर आपको, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है। मान लो एक ये टावर है, ठीक है, इधर पे एक ऐसे बॉल रखी हुई है, ये जो बॉल है ना ये इनिशियली यहां पर रखी हुई है, ठीक है, और ये मेरा एक ऐसा ग्राउंड सरफेस है, ठीक है, जहां पर मैंने ऐसे घास घूस लगा रखी है भैया पूरी प्रॉपर, ठीक है। तो यहां से ये मेरा क्या है भैया, ये मेरा ग्राउंड सरफेस है, ठीक है, ये मेरा ग्राउंड है। अब मैंने क्या किया, लेकर के इधर से इसे गिराया, तो ये जो पूरा एक लाइक पूरा इतना एक एच हाइट पर थी ये, ठीक है, इधर तक, ठीक है, ये क्या है ना लेकर के ये जो एक ऐसे एच हाइट पर थी, ठीक है, ये लेकर के नीचे आके गिरी। अच्छा इसका कोई बॉडी का मास भी था इस बॉल का एम, ठीक है, और ऑब्वियसली ये नीचे आ रही थी तो इसने क्या एक्वायर किया, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन, है ना। तो मैंने बोला अब देखो जो हमारा वर्क डन होता है, वर्क तो बेसिकली क्या क्या होता है, वर्क हमारा बस हमसे एक बात बोलता है भैया, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। डिस्प्लेसमेंट तुमको पता है कि भैया इनिशियल ये है, फाइनल ये है, यहां ग्राउंड पे आके फाइनल हुआ है, तो भैया इनिशियल और फाइनल का लाइक जो डिफरेंस है वो क्या है, एच है। तो मैंने बोल दिया दैट्स तो बेसिकली एच। फोर्स की बात करूंगा, मास होता है इनटू एक्सेलरेशन होता है, मास क्या है भैया, एम बता रखा है ऑलरेडी, एक्सेलरेशन अभी वाला अपन ने जी निकाल लिया, तो बेसिकली हमारे यहां से क्या आ जाएगा, that's going to be M G H, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, आगे बढ़ेंगे सर।
आ जाओ। सो यूनिट ऑफ काम, यूनिट क्या होती है भैया, वर्क की यूनिट, ठीक है, यूनिट ऑफ काम, ठीक है। So what's the unit, unit क्या है भैया काम की, ठीक है। तो अब देखो सबसे पहले तो वर्क की अगर अपन बात करें तो वर्क में क्या क्या है, वर्क में बेसिकली तुम्हारा लेकर के यहाँ पर से फोर्स है इनटू डिस्प्लेसमेंट है, तो इसकी तो न्यूटन होती है और इसकी मीटर होती है, so that's going to be newton metre. अब तुम सोचोगे न्यूटन मीटर क्या, टॉर्क की और इसकी सेम नहीं भाई, टॉर्क में परपेंडिकुलर डिस्टेंस था, यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट है, so they are two different things, लेकिन यूनिट सेम है, यूनिट सेम है तो लेकिन इसको अपन को ऐसे नहीं रखना है, तो अपन बोलते हैं जूल, ठीक है। सो हम कह सकते हैं कि वन जूल, ठीक है, one joule is basically what, one newton into one metre, ठीक है। सो हम कह सकते हैं that J is equal to newton metre, ठीक है। ये बेसिक सी बात समझ में आ गई। तो हिसाब लेकर के जूल होती है। अच्छा सीजीएस यूनिट क्या है, सीजीएस यूनिट होती है भैया अर्ज। अर्ज क्या होती है अपनी, अर्ज बेसिकली हो रही होती है तुम्हारी क्या, डाइन सेंटीमीटर, ठीक है, समझ गए? जल्दी से बता दो if this is clear chat. बहुत बढ़िया गाइस, ठीक है। चलो तो अभी मैं अगर दोनों ही यूनिट्स बना देता हूं वर्क की, तो अपनी जो एसआई यूनिट है, SI unit is basically joule, ठीक है। एसआई यूनिट जो है ना लेकर के अपनी क्या भैया, जूल है। जूल क्या होती है भैया, दैट्स न्यूटन मीटर। और उसके बाद में जो अपनी सीजीएस यूनिट है भैया, वो क्या भैया लेकर के अपनी लेकर के अर्ज है, ठीक है, and that's basically what, that's dyne centimetre, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, समझ गए, यस सर, आगे बढ़े, चलो बहुत बढ़िया, ठीक है। सो भैया प्रूव कौन करेगा जूल और अर्ज के रिलेशनशिप को, मैं करूंगा, क्यों नहीं करूंगा भैया। चलो joule and erg, just tell me one thing, joule किसके बराबर होता है? जूल होता है भैया न्यूटन मीटर के बराबर। अर्ज किसके बराबर होता है भैया? अर्ज मेरा बराबर हो रहा होता है तुम्हारा डाइन सेंटीमीटर के बराबर। अच्छा एक बेसिक सी बात पता ही है अपन को, ऑलरेडी पिछले चैप्टर लाइक चैप्टर से पढ़ के आया, one newton is equal to ten to the power five dyne, और तुम्हारा one metre is equal to ten to the power two centimetre. तो मैंने बोला अगर मैं वन जूल लिख रहा हूँ, वन जे, तो मेरा न्यूटन से डाइन क्या हो जाएगा, ten to the power five, और मीटर से सेंटीमीटर हो जाएगा टेन टू the power two, और यहां से ये हो जाएगा मेरा डाइन सेंटीमीटर, जिसको मैं अर्ज लिख सकता हूं। So basically one joule is equal to ten to the power seven erg, and one erg in the same way is equal to ten to the power minus seven joule, ठीक है, समझ गए, बहुत सिंपल, एकदम सिंपल। चलो बहुत बढ़िया गाइस, आगे बढ़ेंगे। सो now यहां से आ जाता है relationship of joule and erg, ठीक है, जो कि अभी अपन ने ऑलरेडी कर लिया, क्या ये एक और बार करना है यार। चलो बहुत बढ़िया, अभी अपन बात करेंगे पावर की। अब भैया ये पावर क्या होता है? पावर बेसिकली तुम ये समझ लो, देखो इसको अपन बोलते हैं ताकत, ठीक है, ताकत। और तुम जो है ना लेकर के ये डिफरेंशिएट करके जो ना ज्यादा अच्छे तरीके से पढ़ सकते हो। डिफरेंशिएट क्या, डिफरेंशिएशन करने वाले नहीं भाई, मैंने बोला एक ए आदमी है और एक बी आदमी है। ए आदमी एक जगह से दूसरी जगह तक सौ घड़ों को, घड़े मतलब सौ मटकों को, मटकों को लेकर के हंड्रेड मटके को, ठीक है, कर देता है पांच मिनट में, ठीक है। उसके बाद में जो बी आदमी ना वो लेकर के तीन सौ मटके कर देता है, एक जगह से दूसरी जगह उनको ला करके रख देता है, कितनी, पांच मिनट में। Can you please tell me, चलो पांच नहीं, चलो पांच नहीं, ठीक है, पांच नहीं, दस मिनट में। Can you please tell me कि भाई साहब ये लेकर के इन दोनों में ज्यादा पावरफुल कौन है? मैंने अभी मैंने कुछ नहीं पढ़ाया, लिटरल कुछ नहीं पढ़ाया, लेकिन तुम खुद से आंसर कर दोगे इसका। बताओ। यस, ताकत को तुम शक्ति भी बोल सकते हो, ठीक है, you can also just call this शक्ति, ठीक है, ये शक्ति भी बोला जा सकता है ऐसे, बहुत बढ़िया, शक्ति भी बोला जा सकता है। कौन है भाई, तुम किसको बोलोगे बताओ? तुम बोलोगे बी को। क्यों भैया? अगर मैं देख रहा हूं सौ मटके वाला है ए इंसान, ये पांच मिनट में सौ मटके कर रहा है, एक मिनट में कितने कर पाएगा? सौ बाय पांच यानी कि बीस मटके, है ना। अच्छा, उसके बाद में अगर इसकी बात करूं मैं तो भैया ये दस मिनट में तीन सौ कर रहा है, तो मतलब मेरा ये लेकर के एक मिनट में कितने कर पाएगा? दस बाय तीन सौ मतलब कि तीस मटके। अरे बाप रे, पावर किसमें ज्यादा भी है? ऑब्वियसली बी में, ठीक है। तो अपन ने बेसिकली क्या किया, मटके को मान लेते हैं हम वर्क, ठीक है, और इसको तो अपन टाइम ही समझ रहे हैं। तो जो पावर होती है ना, पावर तुमने लेकर के कैसे निकाली? वर्क अपॉन टाइम करके, देखा ऐसे निकाली जाती है, ठीक है। तो वर्क अपॉन टाइम करके तुमने निकाल ली पावर, ठीक है। So you just find like found out the power by using this formula, power is equal to work upon time, ठीक है, समझ गए? अगर मजा आ गया then C K O P in the chat जल्दी से। So power is defined as the rate of doing work और the rate of transfer of energy. So P is basically equal to what, बताओ। यहां ये इनटू साइन लगा हुआ है, इसे पहले तो जल्दी से लेकर के इसे ये कर दो। सो वर्क बाय टाइम, ठीक है सर, चलो ठीक है। अच्छा, उसके साथ साथ भैया इसकी यूनिट क्या होगी? तो पावर जो होता है वो हमसे कह रहा है वर्क बाय टाइम, तो ये बेसिकली क्या हो जाएगा, वर्क की यूनिट होती है जूल, पावर इसकी होती है सेकंड, तो यहां पर से जो पावर होती है उसकी यूनिट होती है डब्ल्यू। सो डब्ल्यू यानी कि वाट। तो जो वाट है ना वो पता क्या कह रहा होता है, that one watt is equal to one joule by one second, ठीक है, समझ गए? बता दो guys. So this is the unit, unit भी पढ़ ली, कुछ और भी यूनिट्स होती है उनको भी पढ़ लेंगे, ठीक है। तो जो कुछ और भी यूनिट्स होती है अभी उनको भी पढ़ लेंगे, ठीक है। सो बेसिकली देखो, if displacement is at like an angle this, then the power is like basically equal to P is equal to W by T, ठीक है। ये सब छोड़ो अभी, is at an angle वगैरह फलाना कुछ भी, ठीक है। It's SI unit is what, ठीक है, या फिर जूल पर सेकंड, एंड सीजीएस यूनिट क्या होती है भाई, अर्ज पर सेकंड, ठीक है, अर्ज पर सेकंड होती है, ठीक है। आगे समझे, बहुत बढ़िया। अच्छा, another unit is basically one K W H, ठीक है, एक लेकर के तुम्हारा के डब्ल्यू होती है, वन के डब्ल्यू, ठीक है, ये किसके बराबर होती है, हजार वाट के, ठीक है, हजार वाट के। वेरएज जो हॉर्स पावर होती है ना, ये हॉर्स पावर अपनी वन एचपी ये होती है तुम्हारी 746 वाट के, ठीक है। तो ये दो होती है भाई, जैसे अभी हर, हर गाड़ियों में जो ना कुछ हॉर्स पावर के हिसाब से पावर बताता है। So this is the way through which we can just tell the power of like कोई भी एक मशीनरी, ठीक है, just like make you enrol, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। अच्छा भैया ब्रोजी पावर का फोर्स और वेलोसिटी वाला फॉर्मूले का खा, लाइक क्या इसका क्या करना है भैया, आ जाओ चलो पढ़ लेते हैं। अब देखो मेरे को क्या बताया गया है कि मेरा जो पावर है, ठीक है, power is basically equal to work upon time. और थोड़ा सा इसे एक्सपेंड करते हैं, this is basically equal to what, अगर मैं देखूं तो मेरा फोर्स, ठीक है, इनटू डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। तो मैंने बोला अच्छा एक छोटी सी बात बताओ, can I just write it like ऐसे एफ एस बाय टी, और मैं एक छोटी सी चीज भी तो जानता हूं, क्या करें मैं इसको ऐसे भी लिख दूं तो कोई प्रॉब्लम नहीं, F into S by T. ओ भाई एस बाय टी तो क्या होता है, वेलोसिटी, तो मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूं फोर्स इंटू वेलोसिटी। तो भाई साहब पावर का एक और फॉर्मूला क्या होता है, एफ इंटू वी, ठीक है, आगे समझ में, ये एक फॉर्मूले को भी याद रखना, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, यस सर, ठीक है, चलो आगे बढ़े, yes sir. So now let's get ahead with this. अभी अगर अपन इसकी बात करते हैं एनर्जी की, ठीक है। सो भैया एनर्जी का मैं क्या करूं बताओ, एनर्जी का क्या किया जाए। अब एनर्जी जो ना लेकर के क्या होती है, देखो अब मान लो मैं हूं, मैं तुमको यहां खड़े होकर पढ़ा रहा हूं, मेरी बॉडी में एनर्जी नहीं है, मैं लो फील कर रहा हूं, मेरी तबीयत खराब है, क्या मैं पढ़ा पाऊंगा? नहीं। तो बेसिकली हमारी जो बॉडी होती है, ठीक है, ये जब काम करती है तो ये काम करने के लिए वो कैपेबिलिटी कहां से आती है, वो कैपेबिलिटी या वो एबिलिटी आती है एनर्जी के थ्रू, ठीक है। वो कैपेबिलिटी या फिर वो एबिलिटी आ रही होती है तुम्हारी एनर्जी के थ्रू, ठीक है। वो जो बॉडी जो ना जो काम करना चाह रही है उसके अंदर वो एनर्जी जो है ना कैसे आएगी, वो लेकर के बेसिकली उसके अंदर स्टोर्ड रहती है, फिर उसके बाद में फिर वो जो ना कोई काम कर पाती है। तभी एनर्जी को बोला जाता है it's an ability to do work. We can define energy as the capacity to do work. The amount of energy possessed by the body is the amount of work it can do when that energy is released, ठीक है। तो मैंने बोला अगर मान लो एक बॉडी ए है, ठीक है, और इसके अंदर जो ना लेकर के हजार जूल एनर्जी है। हाँ भैया एक चीज याद रखना, it's a very important thing कि भाई साहब आपकी लेकर के वर्क एंड एनर्जी की सेम यूनिट्स होती हैं, because obviously ना एक बॉडी जो है ये अपनी एनर्जी को ही तो यूज करती है, क्या करने के लिए, बेसिकली तुम्हारा काम करने के लिए, ठीक है। चलो ठीक है, सो बेसिकली अगर इसकी मैं बात करूं तो अभी जैसे अपन पुराने एग्जाम्पल पे थे, तो अगर उसके अंदर हजार जूल एनर्जी है तो ये कितना काम कर सकती है, ये सिर्फ हजार जूल ही काम कर सकती है, ठीक है। एक छोटी सी बात मैं तुमको बता दूं, ठीक है, कि भाई साहब जो एनर्जी होती है ना, इसके लिए एक लॉ है, ठीक है, लॉ ऑफ Conservation of energy, please मेरे को एक बार चैट में बता देना इसका क्या, इस लॉ का क्या मतलब है, law of conservation of energy का बता दो जरा जल्दी से। Law of conservation of energy क्या कहता है, बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हो, law of conservation of energy क्या कहता है बताओ, बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हो ना, बताओ बताओ बताओ। आपका माइक बीच, हाँ यार वो माइक की छोटी सी एक प्रॉब्लम, ये तो मैं मानता हूँ, बेसिकली ये बीच बीच में बस करता है ना, अभी बहुत ज्यादा कर रहा है क्या, बहुत ज्यादा कर रहा है क्या?
तुम बात करोगे रियल लाइफ एग्जांपल क्या होगा, एक पुली होता है, पुली के सिर पे एक लोड होता है, इस लोड का वेट ऐसे नीचे को आ रहा होता है, तो उसका जो वेट की वजह से फोर्स लगता है ना वो तो ऐसा होता है, लेकिन पुली खूब ऐसे टच।
अभी भी आ रहा है, देखो अभी आ रहा है क्या, बताओ सर, अभी भी आ रहा है क्या? बस
तो उसका जो वेट की वजह से फोर्स लगता है।
सही है, चलो बहुत बढ़िया, ठीक है, यस सर, ठीक है। तो law of conservation of energy ये कहता है दैट एनर्जी जो होती है it can neither be created, इसको आप ना क्रिएट कर सकते हो ना ही आप इसको डिस्ट्रॉय कर सकते हो, neither can be created not nor can be destroyed but can be transformed from one form to another, ठीक है, समझ गए, चलो बहुत बढ़िया, ठीक है। So if you all just proceed, तो energy is a scalar quantity, ये चीज याद रखने कि एनर्जी क्या होती है, बेसिकली एक स्केलर क्वांटिटी होती है, ठीक है। So the SI unit of energy is the same as the like unit of work, ठीक है, जो कि मैं कह सकता हूँ कि जूल होता है, ठीक है। तो अगर अपन इसकी बात करें तो ठीक है, तो अब इसको अच्छे तरीके से समझना, uh, यहां पर से लेकर के तो जो बेसिकली तुम्हारी वर्क की यूनिट होती है, ठीक है, वही तुम्हारी एनर्जी की भी यूनिट होती है, ठीक है, यूनिट के टर्म्स में बात करें तो, ठीक है। Another unit of energy is watt hour. अब देखो ये क्या किया भैया, ये क्या कर रहे हो, मतलब यार ये हमने यूनिट अभी वर्क में तो नहीं पढ़ी थी, ठीक है। हमने क्या करा, जो हमारी पावर की यूनिट्स है, पावर क्या कह रहा था, वर्क बाय टाइम, अगर इसमें हम टाइम मल्टीप्लाई कर ले तो ये क्या निकलेगा, वर्क। अच्छा वर्क की यूनिट तो जूल ही आएगी, तो ये बेसिकली जूल्स में ही आ रहा होगा, लेकिन बात ये है ना कि ये वर्क की यूनिट नहीं होगी, ये सिर्फ एनर्जी स्पेसिफिक यूनिट होगी, ये चीज याद रखना। जैसे कि यही देख लो तुम वाट हार, अब वाट क्या हो रहा था, watt was like joule per second, इसमें मैंने जो ना हार जोड़ा तो ये कितना आ गया 3600 सेकंड, तो ये बेसिकली सेकंड से सेकंड गया 3600 जूल, ठीक है। तो एक जो वाट हार होता है ना, वाट हार, ठीक है, ये कुछ ऐसा होता है, ठीक है, वाट हार जो है बेसिकली कुछ ऐसा होता है, ठीक है। तो उसके बाद में लेकर के if I just talk about another thing like kilowatt hour, अब किलोवाट हार क्या हो जाता, ठीक है, समझना किलोवाट हार तो अपन कैसे निकालेंगे, ठीक है।
One K W H in joule कैसे निकालोगे, आओ देखते हैं भैया। तो एक वॉट वॉज, तुम तो सिंपल सिंपल देखो, one watt was one joule by one second, ठीक है। मैंने बोला अब मैं इसमें किलोवाट पहले तो हार जोड़ रहा हूं तो इंटू थर्टी सिक्स हंड्रेड सेकेंड, ठीक है। उसके बाद में किलो मतलब टेन टू the power three, तो इंटू थाउजेंड, ठीक है। अब मैंने बोला देखो पहली बात तो सेकंड से सेकंड काट दो, उसके बाद में लेकर के देखो थर्टी सिक्स हंड्रेड इंटू थाउजेंड, तो इसको अगर मैं लिखूंगा तो ये क्या आ जाएगा, लेकर के thirty six into ten to the power five, जिसको मैं लिख सकता हूँ three point six into ten to the power six, ठीक है, जिसको मैं और से लिख सकता हूँ कि भाई three point six mega joule. Simple, समझ गए? तो ऐसे भी निकाला जा सकता है, ठीक है। चलो आगे बढ़े सर, ठीक है, आगे बढ़ेंगे अपन। तो ये एक हो गया भैया। अच्छा, उसके बाद में लेकर के अगर अपन आगे देखें, heat energy is like casually like तुम्हारा एक तरीके से कह सकते हैं usually measured in calorie. Calorie तुम्हारे किसके बराबर होती है बेसिकली, वन कैलोरी जो होती है ना, one cal it's basically equal to four point one eight joule. और ये हम क्या कहते हैं ना कि जो भी, जैसे बेसिकली मान लो हमारे पास में क्या है, पानी है, ठीक है, पानी है हमारे पास में, इसके अंदर जो है ना लेकर के पानी भरा हुआ है, ठीक है, ये जो है ना पानी है हमारे पास। तो बेसिकली अगर मान लो ये इनिशियली जो है ना दस डिग्री सेल्सियस पे है और ये एक ग्राम पानी है, अब इसको अप करके जो ना अपन को इलेवन डिग्री सेल्सियस पे लेकर के आना है, इसको अप करके अपन को इलेवन डिग्री सेल्सियस पर लेकर के आना है, ठीक है। तो बेसिकली इसके लिए क्या करना पड़ेगा, अपन को लेकर के एक कैलोरी एनर्जी जो ना बर्न करी, like one calorie, calorie energy will be burn, one cal will be burn, ठीक है। अच्छा सेम वे अगर मान लो मेरे को इसको दस से नौ पे लेके आना है, दस से काय पे लेके आना है, नौ डिग्री सेल्सियस पे, तो भाई साहब उस हिसाब से तो एनर्जी रिलीज होनी चाहिए। तो हाँ भाई obviously one cal energy, one cal will be released, ठीक है, समझ गए। तो ये इस तरीके से पूरा कॉन्सेप्ट काम कर रहा होता है, समझ गए। चलो बहुत बढ़िया, ठीक है। तो अभी अगर अपन आगे बढ़ते हैं तो इसमें अगर अपन प्रोसीड करेंगे, ठीक है, तो जैसे कि तुम समझ गए होगे कि अगर अपना लेकर के basically one cal is basically equal to what, four point one eight joule, ठीक है। सेम वे अगर तुम देखोगे तो वन जूल जो है ना तुम्हारा लेकर के जीरो पॉइंट टू फोर कैलोरी बराबर होगा, ठीक है। और उसके बाद में वन किलो कैलोरी क्या होती है भाई, thousand calorie which basically equals to what, four point one eight into thousand, तो वो किसके बराबर आएगा, फोर वन एट जीरो जूल के। देन उसके बाद में one electron, one e volt, like तुम समझ रहे हो electron volt is the energy gained by an electron when it is like accelerated through a potential difference of one volt. तो वन ईवी पता क्या होता है, इसको अपन बोलते हैं one point six into ten to the power minus nine. चलो आ जाओ, ठीक है। So now let's start with like start with the mechanical energy. अब देखो यार भाई होता क्या है ना, बॉडी जो है, तुमने ये चीज तो पढ़ ली है कि बॉडी जो है ना, अगर मैं इसकी स्टेट्स की बात करूं, बॉडी की भी स्टेट्स होती है क्या? यूपी एमपी नहीं भाई, बॉडी की दो स्टेट होती है, एक तो होती है मोशन और एक होती है रेस्ट। अब बेसिकली बात समझना अच्छे तरीके से, देखो यहां पर से क्या होता है ना लेकर के, जो मोशन में लेकर के बॉडी के अंदर एनर्जी होती है ना, वो उसके काइनेटिक पार्टिकल्स की वजह से होती है, तभी उस एनर्जी को अपन बोलते हैं काइनेटिक एनर्जी, तभी उस एनर्जी को अपन क्या बोलते हैं, काइनेटिक एनर्जी, ठीक है। और जो उसकी रेस्ट लाइक स्टेट में होती है वो होती है पोटेंशियल एनर्जी, क्योंकि वो उसके पोटेंशियल की वजह से होती है, ठीक है। So that is what we call potential energy. अब मैं इसका एक छोटा सा माइंड मैप तुम्हारे लिए बनवा रहा हूं, ठीक है। मैं इस इसका एक लाइक एक छोटा सा माइंड मैप तुम्हारे लिए बनवा रहा हूं, इसको प्लीज अच्छे तरीके से देख लेना, ठीक है। So if we just talk about the mechanical energy, ठीक है, किसकी बात करते हैं, मैकेनिकल एनर्जी की बात करते हैं, ठीक है। तो यहां से कल लाइक इसको अगर मैं लेकर के बात करूं मैकेनिकल, ठीक है, सो मैकेनिकल एनर्जी की अगर मैं बात करूं तो ये यहां से किस किस तरीके की होती है, एक तो ये काइनेटिक लाइक तरीके की होती है, काइनेटिक, ठीक है। उसके बाद में लेकर के दूसरी क्या होती है ना लेकर के, देखो ये फर्स्ट ऑफ ऑल एक बात याद रखो कि ये काइनेटिक जो है ना बेसिकली ये क्या है ना लेकर के, ये मोशन वाला काम है पूरा, ठीक है, ये मोशन वाला काम है, ठीक है। Where as where as where as अगर मैं यहां पर से बात करूंगा किसकी भैया, ये तो देखो हो ही गया, लेकिन जो पोटेंशियल एनर्जी जो रेस्ट पे आती ना, वो एक तो होती है भैया पोजीशन की वजह से, किसकी वजह से, पोजीशन की वजह से, ठीक है। एक तो आ जाती है पोजीशन की वजह से, ठीक है। रेस्ट में लेकर के एक तो जो तुम्हारा लेकर के खेल होता है ना वो होता है पोजीशन की वजह से, दूसरा जो एक और खेल होता है रेस्ट में, that is because of that is because of the stored energy की वजह से, ठीक है। वो किसकी वजह से होता है भैया, वो होता है तुम्हारा स्टोर्ड एनर्जी की वजह से, ठीक है। तो दो तरीके के खेल होते हैं पूरे पूरे, तुम समझ गए होगे बेसिकली, ठीक है। तो अगर अपन लोग मैकेनिकल एनर्जी की बात करें इन शॉर्ट, ठीक है, तो काइनेटिक तो भाई एक ही तरीके की होती है, ये रही, ठीक है। और उसके बाद में लेकर के, ठीक है, काइनेटिक तो जो है ना तुम्हारी जो मोशन में होती है वो एक ही तरीके की होती है, लेकिन जो रेस्ट में पोटेंशियल एनर्जी होती है ना, ठीक है, ये दो तरीके की होती है, एक तो पोजीशन और एक स्टोर्ड, ठीक है। बात समझ में आ गई? सिंपल सिंपल जल्दी से बता दो, is this clear to all? बता दो यार जल्दी से, if this is clear to all, कि हाँ भैया चलो ये वाली बात हमको एक छोटी सी समझ में आती है, ठीक है। तो यहां पर से अच्छा एक चीज और याद रखना यार, देखो, ठीक है, मैं तुम्हारे को एक बेसिक सी बात बता रहा हूं, ठीक है, कि यहां पर से जैसे कि अपन ने डिस्कस किया कि बॉडी के अंदर जो मैकेनिकल एनर्जी है ना वो दो तरीके में है, एक तो काइनेटिक एनर्जी के फॉर्मेट में है, एक पोटेंशियल एनर्जी के फॉर्मेट में है। याद रखना कि मैकेनिकल एनर्जी हमेशा सम होती है किसका, काइनेटिक एनर्जी का और पोटेंशियल एनर्जी का। एंड ये मैं एक एडवांस में एक कॉन्सेप्ट की बात बता रहा हूं तुमको, ठीक है, एक एडवांस में एक कॉन्सेप्ट की बात बता रहा हूं, this always remains कांस्टेंट, ठीक है। ये अपन एक बेसिक सी बात समझ चुके हैं। चलो अभी अगर अपन आगे बढ़ेंगे, ठीक है, so if we all just proceed, तो यहां पर से तुम्हारा सबसे पहले तो जो टाइप आया, जैसे कि अपन ने पढ़ा मोशन में आती है काइनेटिक एनर्जी और स्टोर्ड में आ जाती है। अब देखो ये स्टोर्ड अकेला लिखा हुआ है, बट डरना मत, ठीक है। अच्छा एक और चीज, मैकेनिकल एनर्जी जो है ना दो तरीके की है, पोटेंशियल एंड काइनेटिक, ठीक है। तो जो तुम्हारी मोशन में दैट is because like तुम्हारा लेकर के वो काइनेटिक एनर्जी होगी, जो रेस्ट पे आ रही है बेसिकली वो किस पे होती है, तुम्हारी पोटेंशियल एनर्जी में होती है, ठीक है। चलो तो अभी अगर अपन आगे बढ़े तो अब सबसे पहले तो अपन लोग बात करेंगे यहां पर से लेकर के काइनेटिक एनर्जी की। ओ पप्पा जी, ठीक है, तो अभी अपन काइनेटिक एनर्जी की बात करने जा रहे हैं, ठीक है। यहां पर से अपन किसकी बात करने जा रहे हैं, काइनेटिक एनर्जी की, ठीक है, समझ गए गाइस। सो ओ यस सर, आगे बढ़े, ठीक है। तो अभी अगर अपन आगे बढ़ते हैं, देखो अच्छे तरीके से समझना, यहां पर से लेकर के kinetic energy of an body is the measure of the work an object can do by virtue of its motion. देखो एट लास्ट है तो एनर्जी ही, एनर्जी से होता तो काम ही है, और काम का मतलब तो होता वर्क ही है, लेकिन बात यह हो रही है कि मोशन में जितनी एनर्जी है ना तो उसके वर्चुअ से कितना काम हो सकता है उसकी बात कर रहा है। So kinetic energy is a scalar quantity and it is entirely described by magnitude only, ठीक है, क्योंकि इसमें कोई डायरेक्शन नहीं होता। फॉर्मूला देखो, एक छोटी सी बात मैं आपको बता दूं सर, ये बहुत ज्यादा जरूरी बात है, so that's why I am telling you कि भाई साहब एक छोटी सी बात को याद रखना, ठीक है, प्लीज इट्स माय रिक्वेस्ट, ठीक है, कि आपको काइनेटिक एनर्जी जो है ना लेकर के इसका फॉर्मूला जो है, ठीक है, इसको समझने में जो ना लेकर के, देखो पहली बात तो बहुत ज्यादा इंटरेस्ट मत लगाना इसमें, नहीं तुम जो ना लेकर के झूल जाओगे, इसलिए बेटर वुड बी that कि तुम लेकर के इसमें जो ना लेकर के दिमाग ऐसे लगा रहे हो, ठीक है, कि it's like half m v square, ये होता है फॉर्मूला, और इसको बस ऐसे ही समझ लो कि हाँ भाई साहब दिस इज द फॉर्मूला. अब इसके गणित में ज्यादा मत घुसो कि ये फॉर्मूला बना कैसे, क्या हुआ क्या नहीं हुआ। अब मैं जैसे मैं बता भी सकता हूँ, चलो अगर तुमको ऐसा लग रहा हो कि प्रणय भैया को तो लाइक आता ही नहीं है, ठीक है, वो इसलिए बोल देता है रट लो, क्योंकि वो इसलिए कह रहा है कि भैया उनको आता नहीं है। देखो पावर जो ना बेसिकली जब इसमें तुम इंटू टाइम कर दोगे, ठीक है, पावर तुम जानते हो इंटू टाइम कर दोगे तो बेसिकली इट्स लाइक व्हाट, तुम्हारा ही हो जाएगा W by T into T, तो ये आएगा तो डब्ल्यू ही, और डब्ल्यू की और एनर्जी की यूनिट तो सेम ही होती है, ठीक है। तो अब मैंने बोला let suppose let suppose let suppose, ठीक है, अगर वर्क के बारे में तुम लाइक और अच्छा पावर पे एक और फॉर्मूला तुम जानते हो विच इज बेसिकली क्या होता है तुम्हारा फोर्स, ठीक है, इनटू वेलोसिटी, ठीक है, तो एक ये वाला भी तरीका हो जाता है, ठीक है। तो इसमें जो ना लेकर के तुम्हारा मास भी आ जाता है, एक्सेलरेशन भी आ जाता है, ठीक है, और फिर उसके बाद में यहां से वेलोसिटी की वेलोसिटी रख सकते हो। तो देखो ये क्या है ना, जब तुम इसको तोड़ोगे, ठीक है, तो यहां से तब वो वाली चीज निकल रही होती है, ठीक है। चलो अब यहां से लेकर के अगर हम वापस आ जाएं तो अपन को पता है कि काइनेटिक एनर्जी का बस एक फॉर्मूला है जो कि मेरे को याद रखना है जिंदगी भर, ठीक है, जो मेरी जिंदगी में मेरी इतनी मदद करेगा कि मैं सोच नहीं सकता। अगर मैं दुकानदार के पास जाऊंगा और ये कहूंगा कि मुझे काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला आता है कि that is half m v square, तो वो खुश होकर के मेरे को जो ना लेकर के सौ रुपए की चीज सत्तर में दे देगा, ठीक है। तो ये चीज आपके साथ अगर आपको करनी है तो आपको ये याद रखना है कि इसका फॉर्मूला होता है हाफ एम वी स्क्वायर, ठीक है। चलो अच्छा भैया ऐसे कैसे, मैं अगर ये कहूं कि आपका जो मोमेंटम, लीनियर मोमेंटम की बात कर रहा हूं सबसे पहले तो एंगुलर तो घुसेड़ना ही नहीं अभी, ठीक है। लीनियर मोमेंटम का फॉर्मूला क्या होता है, that is P is equal to two M V, ठीक है। तो ये हो रहा होता है, यही होता है, बता दो जल्दी से, बता दो बता दो बता दो, क्या फॉर्मूला यही होता है, P is equal to two M V? क्यों गाइस, सच बोल रहा हूं कि गलत बोल रहा हूं? सच बोल रहा हूं ना कि लीनियर मोमेंटम का formula is P is equal to two M V, बता दो जल्दी से, यही होता है क्यों जी गाइस? हाँ भैया यही होता है। अच्छा यही होता है, मना कर देते हैं। अरे गधों की दुम, formula is M V only, not two M V, ठीक है, आ रहा है समझ में? फॉर्मूला होता है तुम्हारा P is equal to M V, ठीक है। उसके बाद में लेकर के जो काइनेटिक एनर्जी है उसका फॉर्मूला क्या है, काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या है भाई साहब, इसकी बात कर लेते हैं एक बार थोड़ी सी। So kinetic energy K is basically equal to what, half M V square. चलो let's just find them, ठीक है। कैसे निकालेंगे, किसको किसके टर्म्स में निकालें, आओ भाई निकालते हैं, ठीक है। तो अगर मैं बोलूं एक काम करते हैं अपन, ठीक है, सबसे पहले तो लेकर के अगर मैं पी स्क्वायर कर दूं तो वो क्या आ जाएगा, एम स्क्वायर we square आ जाएगा। नाइस, ठीक है, ये अपन ने करा अपने स्टेप वन में, ठीक है। So this is like the step one, जहां पर हमने स्क्वायरिंग बोथ बोथ साइड्स कर दी, ठीक है, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, ठीक है, पहली चीज हो गई। चलो अब मैंने बोला let's just do one thing, मैं लेकर के पी स्क्वायर को बाय एम कर दूं अगर, ठीक है, तो ये मेरा हो जाएगा half like M V square ऐसा। Then मैं क्या करूं लेकर के, ठीक है, मैं लेकर के क्या कर दूं, अगर मैं इसको हाफ एम वी स्क्वायर कर दूं, ठीक है, half P square by M कर दूं, तो ये मेरा क्या हो जाएगा, हाफ एम वी स्क्वायर आ जाएगा, जो कि बेसिकली मेरा काइनेटिक एनर्जी का के का फॉर्मूला बन चुका है। तो मेरा K is equal to P square by two M, समझ गए, K is basically equal to P square by two M, ये चीज याद रखना, ठीक है, ये मैंने निकाल लिया, समझ गए। तो अब तुम काइनेटिक एनर्जी और मोमेंटम का रिलेशन बना सकते हो, that is basically what, K is equal to P square by two M, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया गाइस, आगे बढ़ेंगे अपन, ठीक है, अपन आगे बढ़ते हैं। और अब यहाँ से के एंड मोमेंटम का रिलेशन समझाने का क्या, अभी यार समझा दिया भाई जी, समझ में आ गया सबको, बताओ समझ में आ गया ना, ठीक है। एक बार चलो और कर देते हैं, एक बार रिवाइज कर लेंगे अपन, ठीक है। तो P is basically equal to M V, ठीक है, और तुम्हारा K is basically equal to half M V square, ठीक है। तो मैंने बोला अगर अपन ऐसी बात कर रहे हैं तो P square is equal to M square V square, तो मेरा पी स्क्वायर बाय एम क्या हो जाएगा, that's going to be M V square, ठीक है। और उसके बाद में लेकर के मेरा क्या हो जाएगा, आप समझना अच्छे तरीके से, ठीक है, अगर if that's the case, ठीक है, तो मैं लेकर के क्या कर दूं, अगर मैं हाफ लाइक लेकर के मैं ऐसे कर दूं P square by two M, इसमें हाफ मल्टीप्लाई कर दूं और यहाँ पर भी कर दूं हाफ एम वी स्क्वायर, तो ये बेसिकली मेरा क्या आ जाएगा, मैं कह सकता हूँ कि P square by two M is basically equal to K, तो ये निकाल दिया अपन ने, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया गाइस, आ गया, चलो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक है। आग लगा दी, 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 ठीक है। चलो बहुत बढ़िया गाइस, ठीक है। सो वर्क एनर्जी थ्योरम क्या कहती है भैया, what is this work energy theorem भैया, ठीक है। अब भैया ये वर्क एनर्जी थ्योरम क्या कह रही है भाई साहब, ये क्या नया बवासीर है, ठीक है। तो basically see, according to the work energy theorem, the work done by a force on a moving body is equal to the increase in its kinetic energy. Simple simple सी बात बताता हूं, मान लो बॉडी मोशन में है एक ए पॉइंट पे, बॉडी स्टिल इन मोशन पांच मीटर पर सेकंड की स्पीड पे, ठीक है। मैंने बोला इसकी काइनेटिक एनर्जी जो ना अभी इनिशियली कितनी है, सौ जूल है, ठीक है। ये लेकर के जैसे ही बी पोजीशन पे पहुंची, ठीक है, इसकी लेकर के स्पीड हो चुकी है दस मीटर पर सेकंड, ठीक है, और उसके बाद में लेकर के इसकी काइनेटिक एनर्जी है दो सौ जूल, ठीक है। तो यहां पर से ये जो तुम्हारा एक डिफरेंस आएगा ना, ये इनिशियल हो गया I N I, ये फाइनल हो गया एफ आई एन, ठीक है। तो जो अपन फाइनल माइनस इनिशियल करेंगे ना, ठीक है, ये क्या आएगा दो सौ माइनस सौ, so that's going to be hundred joule. तो ये होगा वर्क डन, समझ गए, ये होगा वर्क डन, ठीक है। सो वर्क डन क्या हो गया एक तरीके से तुम्हारा increase in the kinetic energy. बात समझ में आ गई, आग लगा दी, आग लगा दी, आग लगा दी, ठीक है, आ गई समझ में, यस सर, ठीक है, चलो ठीक है। तो बेसिकली ये हो गया क्या तुम्हारा यहां पर से लेकर के वर्क डन, ठीक है। So according to the work energy theorem, the work done by a force on a moving body is equal to the increase in its kinetic energy, ठीक है। वर्क डन क्या आ जाता है, final kinetic energy minus initial kinetic energy, thus the work done is the increase in kinetic energy, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया गाइस, आग लगा दी, आग लगा दी, आग लगा दी, चलो यस सर, जल्दी से एक बार, I just want C K OP in the chat, yes sir, एक बार जल्दी से बोलो, चलो बोलो, स्पैम कर दो, स्पैम, यस सर। एनर्जी को जो ना हाई रखना है, देखो ऐसे नहीं पढ़ना कि हाँ पढ़ रहा हूं वो वापस ऐसे जो ना बार बार झटके घालना है, तो भाई this that thing तुम जो ना पढ़ ही नहीं रहे हो फिर, ठीक है। एनर्जी को जो है तुमको हाई रखना है ऑन टॉप, यस सर। आगे बढ़े, लाइट कब लाइक लाइट कब स्टार्ट करोगे? अबे ये इसके बाद मशीन करेंगे, मशीन के बाद लाइट स्टार्ट हो जाएगा। इस पे आ चुके हैं जी, कैसे हैं आप सभी लोग जी। So different forms of kinetic energy. तो भैया देखो काइनेटिक एनर्जी के तो बहुत सारे फॉर्म होंगे, क्यों होंगे? क्योंकि देखो यार बात कुछ ऐसी है बेसिकली कि जो काइनेटिक एनर्जी होती है ना, ये तो तुम्हारा लेकर के देखो ट्रांसलेशनल भी होती है, ठीक है, ये ट्रांसलेशनल भी होती है, ठीक है, वेरेज ये रोटेशनल भी होती है, ठीक है, उसके बाद में लेकर के ये वाइब्रेशनल भी होती है, ठीक है। देखो ट्रांसलेशनल क्या हो गई, जब बॉडी जो ना ऐसे लीनियर पाथ में ए टू बी मूव कर रही है, ठीक है। रोटेशनल क्या हो गई, जब ऐसे एक जो ना सर्कुलर पॉइंट में ऐसे ऐसे गोल टर्निंग इफेक्ट आ रहा है। वाइब्रेशनल क्या हो गई, जब एक टू एंड फ्रो मोशन हो रहा है, ठीक है, तो इसमें ऐसे स्विंग कर रही है। तो बेसिकली ये बहुत सारी तरीके की एनर्जी होती है, depends on the type of the motion, और जिस भी तरीके का मोशन होगा उसी तरीके की लेकर के तुम्हारी काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी, ठीक है। अब जैसे कि तुम्हारी ट्रांसलेशनल में ट्रांसलेशनल एनर्जी हो जाएगी, फिर उसके बाद रोटेशनल में रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी, वाइब्रेशनल में वाइब्रेशनल काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी। So it's very simple, it's a very theoretical point, ठीक है।
उसके बाद में देखो भाई, अब देखो यार मैं क्या करता हूं, ठीक है, अब लेकर के जो ना मैं कुछ करिश्मा करके दिखाऊंगा, ठीक है। चलो अब भाई देखो अब मैं क्या करता हूं, ठीक है, अब देखना बस। तो अब एक बार अच्छे तरीके से गौर फरमाना ऑन the screen, आपकी नजरें स्क्रीन पर, ठीक है। तो यहां पर से लेकर के अभी अपन आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले तो मेरे को एक बात बताओ, ठीक है, because now we are starting with the elastic potential energy guys, ठीक है। सो इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी के साथ में अपन स्टार्ट कर रहे हैं। सबसे पहले तो देखो एक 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 बात समझो मेरी अच्छे तरीके से, ठीक है, इसको अच्छे तरीके से सुनना समझना देखना। ये नॉर्मल कंडीशन में मैंने जो ना लेकर के ऐसा मेरा उसका लाइक एक मेरे पास गुरेल है और वो ऐसे लटक रही है और मैंने उसमें जो ना एक बॉल फंसा रखी, तुम देख रहे लाइक देख सकते हो यहां पर से ऐसे नॉर्मल। अब यहां पर से मैंने बोल दिया कि अभी इसके अंदर जो ना जीरो जूल एनर्जी है, मेरे अंदर कुछ एनर्जी होगी, मेरे अंदर एक चुल मची, मैंने इसके अंदर जो वो बॉल फंसाई थी उसको मैंने ऐसे पत्थर को लाइक पीछे को खींचा, मैंने इसके अंदर को लाइक इसको पीछे को खींचा, इसकी स्ट्रिंग्स हो गई स्ट्रेच, ये स्ट्रिंग्स स्ट्रेच हुई, इसके अंदर आ गई मान लो सौ जूल एनर्जी, ठीक है। तुम समझ रहे हो, this is the phase one, P one, P two के अंदर इसके अंदर जो ना सौ जूल एनर्जी आ चुकी है, तो इसके अंदर एक चीज क्रिएटेड, ठीक है। उसके बाद में मैंने क्या किया, लेकर के मेरा एकदम से मन हुआ, मैंने जो सौ जूल एनर्जी दी है ये किस लिए दी है, बस पकड़ने के लिए नहीं, तो मैंने एकदम से छोड़ा। अब क्या हुआ कि एट this point इसके पास में जो ना लेकर के ईपीई थी, लेकिन मैंने क्या किया, या फिर कह लो मेरे अंदर की चुल्ल ने क्या किया, लेकर के इसके लाइक इसको जो ना छोड़ दिया, तो वो क्या हो गई, काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो गई, जो कि किसमें गई, स्टोन के अंदर, तो वो स्टोन फिका, ठीक है, तुम देख रहे हो। तो that elastic potential energy got converted into kinetic energy, ठीक है। इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी किसमें थी, स्ट्रिंग में थी, ठीक है, और उसके बाद में जो काइनेटिक एनर्जी बनी वो किसमें बनी, वो स्टोन में बनी, ठीक है। तो बेसिक बेसिक सी बात समझ गए कि ये कैसे काम करता है, इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है, आप एक इलास्टिक को स्ट्रेच करते हो तो उससे आ जाती है। भैया थोड़ा अच्छे से और समझा देते तो मजा नहीं आ जाता। जैसे मैंने बोला कि एक कंप्रेस्ड स्ट्रिंग होती है, ठीक है, बहुत सारे तरीके होते हैं इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी को समझने के। So the energy possessed by the body by virtue of its specific position और चेंज कॉन्फ़िगरेशन, दो बातें हो रही है, स्पेसिफिक पोजीशन या फिर लेकर के इसकी चेंज्ड कॉन्फ़िगरेशन, क्योंकि नॉर्मली स्ट्रिंग कैसी होती है, ऐसी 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 होती है, स्ट्रेच करके उसे ऐसा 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 बना दिया, तो ऑब्वियस सी बात है, it's very obvious guys कि भाई साहब लेकर के उसको स्ट्रेच कर दिया, उसमें कुछ एनर्जी आ गई, ठीक है। So it's denoted by U, इसको अपन किसके साथ डिनोट करते हैं, यू के थ्रू, ठीक है। So the potential energy possessed by a body due to its position relative, अरे इसको छोड़ो अभी ग्रेविटेशनल की अपन बाद में बात करेंगे, ठीक है। लेकिन अगर मैं यहां पर से आप बात करूं किसकी, इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी की, बहुत सारे एग्जांपल की, तो compressed and the stress string, ठीक है। अब जैसे मान लो ये कंप्रेस्ड है, इसको मैंने ऐसे कंप्रेस कर दिया, ये वापस स्ट्रेस हो गई, ठीक है, तो ये वो हो गई। अच्छा, उसके बाद में मैं यहां पर से एक बो एंड एरो को ऐसे स्ट्रेच कर रहा हूं, तो उसमें एनर्जी दे रहा हूं ना, elastic potential energy. Same stretch sling slot, जिसको अपन गुरेल बोलते हैं, गुरेल को अपन ऐसे पीछे खींचते हैं, उसमें कुछ एनर्जी दे देते हैं, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। अच्छा, अब इसके बाद में लेकर के अगर मैं बात करूं तो देखो, जैसे इसके अंदर ये जीरो, जीरो जूल एनर्जी है, ठीक है, इसको मैंने ऐसे खींच दिया, जैसे ही मैंने इसको ऐसे खींचा तो इस वजह से इसमें क्या आ गई, मैंने अपने बॉडी से इसको सौ जूल एनर्जी दे दी, ठीक है, जो कि इसके अंदर आ गई, सिंपल, ठीक है। So larger the distance of the body from the centre of the, इसको हटाओ अभी, ठीक है, अभी अपन ग्रेविटेशनल की बात करेंगे, ठीक है।
सो, uh, लाइक ओनली प्रणय भाई कैन डू दिस। भाई ये सही है यार, मैं क्या, मैं सही कंटेंट बना लेता हूँ, सही बात है, ठीक है। हाथ पैर जोड़ दो मेरे आगे, मैं सच बता रहा हूँ आपको, ठीक है। आप मेरे आगे हाथ पैर जोड़ सकते हो। आपने इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी जो बच्चों को लिटरली क्लास टेंथ के एंड तक समझ में नहीं आता, आपने समझ लिया है सर, ठीक है। जोड़ लो मेरे हाथ, लाइक आगे हाथ पैर जोड़ सकते हो भाई, है ना। बताओ समझ में आ गया? चलो अब ग्रेविटेशनल की बात करें। यस यस, ठीक है, चलो ओके सर, आगे बढ़ते हैं अपन, ठीक है। और अभी अपन आगे बढ़ के अब बात करते हैं आगे की चीजों की, ठीक है। सो यस, अभी अपन लोग अब बात करेंगे भाई साहब किसकी, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी की, ठीक है। अब किसकी बात कर रहे हैं अपन, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी। अच्छा, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज मैं तुमको बता दूं, पहले तो मेरी एक बहुत इंपॉर्टेंट बात सुन लो, ठीक है। It's very important, so that's why I am telling you guys. Potential energy अभी तुमने पढ़ी ना इलास्टिक, उसकी कोई नो फॉर्मूला, उसका कोई फॉर्मूला नहीं होता, बस यूनिट तो पता ही है जूल ही होगी, लेकिन उसका कोई स्पेसिफिक फॉर्मूला नहीं है, ठीक है। की तुम्हारी लेकर के ये देखो एक बहुत ही जेन्युइन एग्जांपल है, तभी मैंने इसका जो ना ग्राफिक बहुत अच्छे से बनाया था। एक बंदा है, ये लेकर के एनर्जी इन, मतलब कि ये एनर्जी लगा रहा है, ये एनर्जी को लगा रहा है, ठीक है, जो कि लेकर के ये जब एनर्जी लगा रहा है काइनेटिक एनर्जी ऊपर चढ़ने के लिए, ठीक है। तो अभी because he is in motion, जब ये एकदम टॉप हाइट पर आ गया, एकदम एच टॉप पर, ठीक है, तो लेकर के इसकी बॉडी में आ गई है potential energy because he has reached some height. वो यहां से जीरो से मान लो सौ मीटर ऊंची लाइक एक हाइट पर आ चुका है, तो उसने वो हाइट को रीच किया है, ठीक है। सो बेसिकली ये एक चीज हो गई। अब ये क्या है, धड़क रहा है, तो इसको ऑटोमेटिकली एनर्जी मिल रही है, तो ये एनर्जी आउट हो रही है। तो बेसिक बेसिक सी बात समझी कि कैसे kinetic energy is getting converted into gravitational potential energy, because जो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी है ना, that is because of the position, ठीक है, वो आती है पोजीशन की वजह से। भैया पोजीशन है, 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 है। तो मतलब देखो इसकी अगर मैं तुमको एक बात बताऊं, मान लो एक बॉडी यहां पर रखी हुई है जहां पर एच हाइट जीरो है, लेकिन ये ऊपर पहुंच गई जहां पर एच हाइट टेन है, ठीक है। तो ये जो इसने एक ऐसी पूरी एनर्जी गेन की होगी ना, energy gained by reaching the height, इसको तुम सिंपली क्या बोल दोगे, जीपीई बोल दोगे, ठीक है, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी। इसका फॉर्मूला क्या होता है भाई साहब, तो मैं आपको समझाता हूं। देखो आप जानते हो वर्क के थ्रू अपन एनर्जी का फॉर्मूला निकाल सकते हैं, सिंपल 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 है ना। तो मैंने बोला देखो सबसे पहले तो लेकर के वर्क में क्या क्या है, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। डिस्प्लेसमेंट मान लो एच हुआ है, ठीक है, तो इसको तो मैंने एच मान लिया। फोर्स की मैं बात करूं, इसमें दो चीजें होती है, मास और एक होता है एक्सेलरेशन। तो भाई साहब मास की अगर मैं बात कर दूं सबसे पहले तो मास कैसे निकालेंगे अपन, याद रखना भैया बॉडी का मास होगा एम, ठीक है। उसके बाद में जो एक्सेलरेशन है मैंने मान लिया ग्रेविटेशनल वाला है, तो ये कितना हो गया मेरा एम जी हो गया, और into H, so basically that's equal to M G H, ठीक है। तो ये एम जी एच हाइट को लाइक एक तरीके से M G H is the formula for the जीपीई, ठीक है, this is the formula for the GPE, gravitational potential energy, ठीक है। तो ये चीज तुम लोग समझ चुके हो। चलो बहुत बढ़िया गाइस, अगर अभी अपन आगे बढ़े तो देखो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी, ठीक है, अगर तुम देखते हो ये बॉल लाइक एक बॉल है, ठीक है, ये एक एक्स हाइट पर आ चुकी है, ठीक है, तो ये लेकर के एक जो ना लेकर के क्या है ना, इसकी अगर तुम लोग ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी निकालने जाओगे तो कैसे निकालोगे कि मान लो इसका मास जो ना मैंने बोल दिया एम है, ठीक है, अब यहां पर से इसका मास क्या हो गया, लाइक हो चुका है एम है, इसका जो एक्सेलरेशन है वो बेसिकली जी है, और उसके बाद में लेकर के जो इसकी हाइट है, ठीक है, वो बेसिकली क्या है, एक्स है, जिसको तुम लोग एज अ डिस्प्लेसमेंट भी इस्तेमाल करोगे। अब मैंने बोला जो एनर्जी का फॉर्मूला होगा वो क्या होगा, लेकर के वो रहा होगा तुम्हारा फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, जिसको मैं बोल सकता हूं क्या, mass into acceleration into displacement. तो मास क्या है भैया, एम है, उसके बाद में एक्सेलरेशन जी है और उसके बाद में डिस्प्लेसमेंट एच है, so that's going to be mgh, ठीक है, समझ गए। So the gravitational potential energy of a body at a height above the ground is measured by the amount of work done in lifting it up to that height against the force of gravity. Let a body of mass m be lifted from the ground और earth surface to a vertical height h, ठीक है। So the work done on the body in lifting it to a height h is equal to force of gravity mg और उसके बाद में डिस्प्लेसमेंट एच, सो mgh, ठीक है, वही चीज मैंने तुमको सिंपल करके समझा दी थी। This work is stored in the body when it is at like at a height h in the form of its gravitational potential energy. Thus gravitational potential energy is U is equal to mgh, इसका फॉर्मूला होता है जो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, ठीक है। सो फॉर्मूला तो समझ लाइक फॉर्मूला समझिए ब्रोजी, ठीक है। मैं चलो एक बार और तगड़े तरीके से विजुअल्स के थ्रू जो ना तुमको समझा देता हूं कि इसका फॉर्मूला समझना कैसे। देखो इधर पे मैं बोल देता हूं कि मेरी जो ना लेकर के हाइट जो है जीरो है, ठीक है। मैं अगर आपसे ये कह देता हूं सर कि मेरी जो यहाँ पर हाइट है दैट जीरो, यहाँ पर हाइट आ चुकी है एच, जो कि बेसिकली एच हाइट पर ये पहुंच चुका है। तो ये इसमें जितना वर्क लगा होगा ना उसको अपन लोग बोलेंगे क्या, जितना वर्क लगा उतनी एनर्जी लगी होगी। तो वही अपन लोग बोल देते हैं कि देखो W is basically what, gravity के अगेंस्ट हो रहा है जी, ठीक है, और उसके बाद मास एम है, ठीक है, तो मैंने बोला एम इंटू जी और इंटू एच, ठीक है, तो ये एम जी एच होता है। और मैं तुमको बता दूं पोटेंशियल एनर्जी में तुम जनरली हमेशा क्या फॉर्मूला यूज करोगे, एम जी एच ही को यूज कर रहे होगे। काइनेटिक एनर्जी का एक बार रिवाइज करने के लिए वापस लिख लेते हैं, हाफ एम वी स्क्वायर, ठीक है। आ गया समझ में, बता दो गाइस, समझ में आ गया? अरे नोना प्लेस ब्रेक मिलेगा ना यार, रुक तो जाओ। अब ये पोर्शन देखो होने ही वाला है, ये चैप्टर मुश्किल से आधा घंटा और चलेगा, आधे घंटे बाद तो है ही पंद्रह मिनट का ब्रेक, मैं भी खाना खाने जाऊंगा, ठीक है। तो अभी पहले इसको डन कर लेते हैं आराम से, चलो बहुत बढ़िया, ठीक है। सो बेसिकली ये फॉर्मूला तुम लोग समझ चुके हो that potential energy for the gravity is basically equal to m g h, ठीक है। So thus when a body is thrown vertically upwards its potential energy increases, क्योंकि एच हाइट बढ़ रही है, ठीक है। Similarly when a body is dropped from a height, तो भाई देखो अभी एच हाइट जो ना लेकर के थोड़ी सी दस मीटर पे थी, अब बॉडी जो ना गिर करके इधर आ चुकी है एच हाइट पांच मीटर पे, तो ऑब्वियसली जो ना there will be a drop, क्योंकि एम जी एच का एच अगर 10 होगा तो ये ज्यादा होगा और अगर ये 5 होगा तो ये कम होगा। सिंपल सी बात है। Potential energy changes into kinetic energy whenever it is put to use, ठीक है, क्योंकि अगर ये ड्रॉप करेगी तो इसकी स्टोर्ड एनर्जी जो होगी, ठीक है, मैंने क्या बोला, स्टोर्ड एनर्जी, वो क्या बन जाएगी, एनर्जी बन जाएगी कौन से फॉर्मेट की, जिससे मोशन बनेगा, और मोशन बनेगा तो वो कौन सी एनर्जी होगी, वो लेकर के तुम्हारी काइनेटिक एनर्जी होगी, ठीक है। चलो then उसके बाद में when the when the string of a bow is pulled, इसको ऐसे खींचते हैं, some work is done which is stored in the deformed state of the releasing the string, ठीक है, the potential energy of the bow, जो बो के अंदर एनर्जी होती है वो एकदम से चेंज होकर के EPE, elastic potential energy change होकर जाती है बो के अंदर, जो कि उसमें काइनेटिक एनर्जी को प्रोड्यूस कर देती है, which helps it to move forward, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया गाइस, आगे बढ़ेंगे। सो बेसिकली यहां पर से अब देखो ब्रो जी समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट, हाँ। So weight of the body at the center of the earth is zero due to the fact that the value of G at the center of the earth is zero, ठीक है। अब एक चीज याद रखना, जो वेट होता है ना, ठीक है, वेट, वेट तुम जानते हो क्या, एक तरीके से फोर्स है, ठीक है। सो फोर्स तुम जानते हो क्या भैया, मास इनटू एक्सेलरेशन, और इधर पे अपन ने क्या रख दिया, जी रख दिया, और जी यहां पर अगर यहां पर मान लो जीरो हो गया, ग्रेविटी जीरो हो गई, तो बेसिकली क्या हो जाएगा, मास इनटू जीरो, तो यहां पर क्या हो जाएगा, वेट बेसिकली तुम्हारा जीरो हो जाएगा, ठीक है। आ गया समझ में? चलो, at a point in the gravitational field will the gravitational potential energy is zero, तो वहां पर ग्रेविटेशनल फील्ड भी जीरो हो जाती है। अब ग्रेविटेशनल फील्ड क्या होती है, ठीक है, इसको लेकर के लिए तुमको अभी जो ना लेकर के इतनी टेंशन मत लेनी है, लाइक नहीं लेनी है, जब तुम इलेवेंथ में जाओगे अपने आप पढ़ लोगे, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया गाइस। सो यहाँ पर से डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ एनर्जी, अब इसकी अपन लोग बात करने वाले हैं, ठीक है। So the energy radiated by the sun, इसको अपन क्या बोलते हैं बता दो भाई, ऑब्वियस सी बात है। अब देखो तुम लोग भी सोच रहे होगे ना ऐसी वो ये पाकिस्तानी टकले की तरह, ये तो बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हैं, है ना, सोच रहे हो कि नहीं सोच रहे हो बताओ, है ना, तुम भी यही सोच रहे होगे यार ये तो हम बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हैं, लेकिन चलो एक और बार पढ़ देते हैं। तो इसको बोलते हैं solar energy. Several devices are available to use solar energy. These devices are solar panels होते हैं, सोलर फर्नेसेस होते हैं, सेल्स होती हैं। The energy released on burning coal, oil, wood और like gas is heat energy. Heat energy जो अपन को लाइक गर्मी के फॉर्मेट में मिलती है। लाइट एनर्जी, इतनी सारी लाइट जो आ रही है अभी, is the form of energy which helps other objects to be like visible, ठीक है, to be seen. The sun is the natural source of light energy. और उसके साथ साथ जो ना लेकर के देखो सन जो है बेसिकली कौन कौन सी एनर्जी दे रहा है अपन को, सन अपन को सोलर एनर्जी दे रहा है, सन अपन को लेकर के लाइट एनर्जी दे रहा है, ठीक है, सन अपन को लेकर के जो ना लेकर के बेसिकली हीट एनर्जी भी दे रहा है, ठीक है। So sun is like giving us multiple energies, ठीक है। The moon reflects light from the sun, other sources such as like fire, ठीक है, उसके साथ साथ लेकर के तुम्हारा uh, क्या नाम है ये इसका, ट्यूबलाइट, बल्ब एटसेट्रा प्रोवाइड्स लाइट एनर्जी, ठीक है। Going forward if you all just proceed, ठीक है। सो बेसिकली यहां से क्या जाएगी, अब तुम्हारी नेक्स्ट चीज आ रही है energy possessed by the fossil fuels, coal हो गया, पेट्रोलियम, नेचुरल गैस, इसको अपन बोल देते भैया केमिकल एनर्जी या फिर फ्यूल एनर्जी, ठीक है। The energy possessed by the running water, running water मतलब कि तुमको पता है ना, एक ऐसा पंखा लगा हुआ है जो तुम्हारा हाइड्रोस्टैटिक वाले पावर प्लांट्स होते हैं, ठीक है, तो वो पंखा है ना, इसको टर्बाइन को घुमाने के लिए इस पर ऐसे वाटर फ्लो घलता है, जिसकी वजह से क्या होता है लेकर के इसके अंदर जो ना एक हाइड्रोस्टैटिक एनर्जी बन जाती है, सो हाइड्रो एनर्जी भी बोला जाता है उसको। So it is used to generate electricity in hydro electric power station. When two dry bodies are like rubbed together, they get charged due to the movement of free electrons, और इसको अपन क्या बोलते हैं भैया, इलेक्ट्रिकल एनर्जी बोलते हैं, ठीक है। तो यहां पर से बेसिकली इसका एग्जांपल हो सकता है इलेक्ट्रिक सेल, ठीक है। उसके बाद में लेकर के the energy release during the process of nuclear fission, इसको अपन लोग एटॉमिक एनर्जी या न्यूक्लियर एनर्जी बोल सकते हैं। अच्छा, the energy released in nuclear disintegrations in the interior of the earth get stored deep inside, फिर वो जो ना लेकर के जब शॉक वेव्स के थ्रू भी आ सकती है तो उसको बोलते हैं अपन geothermal energy. This energy heats up the underground water to produce natural steam, ठीक है। तो ये हो गया। उसके बाद में लेकर के अगर अपन आगे बढ़े तो literally me after studying all this, ठीक है भाई, इतनी एनर्जी पढ़ते पढ़ते ये जो लिटरली अपन कब से पढ़ रहे हैं, ठीक है, इनको पढ़ते पढ़ते this is our hall,
This is literally me after studying all this. Puneet भाई यार, he is so handsome bro. अबे मेरे पास कोई चश्मा नहीं है, चश्मा पहन के दिखाऊं क्या?
नहीं अब तो, अब तो भाई नहीं, अब नहीं, अपन पुनीत भाई से कम थोड़ी है। अब तो मैं चश्मा पहनूंगा, रुक जाओ, क्या मेरे पास है भी चश्मा? अबे टूटा फूटा भी है भाई एक तो। पुनीत भाई जैसे ही मिल गया ब्लू कलर का। हाँ जी गाइस, टिकटॉकर लग रहा हूं ना, टिकटॉकर है ना। हुज बेटर, मी और पुनीत? <laughs> हाँ जी गाइस, ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं अपन। So we all just proceed, आ जाओ सर। तो अभी कन्वर्शन भी है भैया, या <laughs> है अभी अभी वो पुनीत का उसका वो पता है बिग बॉस वाला ऐसा लो, <laughs> ठीक है, अब वो कर नहीं सकते, बहुत ज्यादा फनी हो जाएगा यार, मीम मटेरियल बन जाऊंगा मैं। In a hydroelectric power station water stored in a dam has potential energy which is converted to kinetic energy. तुम देख रहे हो वही सब पोटेंशियल एनर्जी को अपन काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं, क्यों? क्योंकि स्टोर्ड एनर्जी होती है, ठीक है, और उसे अपन क्या करते हैं मोशन के थ्रू फिर लेकर के अपन क्या कर देते हैं kinetic energy while falling and then its mechanical energy, उसकी मैकेनिकल एनर्जी बेसिकली किसमें कन्वर्ट हो रही है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो रही है, ठीक है। सो बेसिकली एक तो ये तरीका हो जाता है, ठीक है। इन एन इलेक्ट्रिक मोटर, इसमें the electrical energy is pass through the coil which is freely suspended between the poles of a magnet. This causes the coil to rotate, converting the electrical energy to mechanical energy, जिसके थ्रू अपन वाटर को पुल भी करते हैं, ठीक है, याद रखना मोटर के थ्रू तो पानी खींचते हो। In a loud speaker, loud speaker में इलेक्ट्रिकल एनर्जी क्या बन जाती है भाई साहब, साउंड एनर्जी बन जाती है। अच्छा वह ना कैंडल बर्न्स, तो भाई साहब जब कैंडल जलेगी तो उससे एक तो लाइट एनर्जी मिलेगी, प्लस थोड़ी थोड़ी सी आग भी मिलेगी, तो लेकर के हीट एनर्जी भी मिलेगी, ठीक है। उसके बाद में लेकर के in a photo cell light energy incident on it, ठीक है, like gets converted to electrical energy. In automobiles chemical energy, petrol डलाते हो क्या हो जाता है भैया, लेकर के मैकेनिकल एनर्जी बन जाती है, ठीक है। उसके साथ साथ उसमें वेस्ट भी होता है थोड़ा सा, तो हीट एनर्जी भी निकलती है। चलो अपन ने कन्वर्जन्स पढ़ लिए, अब आ चुके अपन लोग मेन टॉपिक पे, ठीक है। तो क्या आप सभी लोग इसके लिए तैयार हैं? क्योंकि देखिए मैं फिर से बता दे रहा हूं, this is a topic जहां पर लेकर के काफी अच्छी मेहनत लगने वाली है, ठीक है। ये लिटरली एक वो ऐसी जगह है जहां पर बच्चे आकर जो है ना बहुत ज्यादा डर जाते हैं, ठीक है, और they do think अरे नहीं भाई ये क्या हो गया भाई साहब, इसे कैसे करेंगे, इसको कैसे करेंगे, ठीक है। So this is a place जहां पर बच्चों को ज्यादातर मैंने देखा है डर लगता है, ठीक है। कोई बहुत कठिन चीज नहीं है, it's very easy, बस ढंग से पढ़ना है। तो मैं चाहता हूं इसके लिए एक बार एनर्जी स्टोर कर दो अपने अंदर, इतनी एनर्जी पढ़नी, अब एक बार जो ना अपने बॉडी में एनर्जी लाओ। चलो जल्दी से एक बार I just want C K OP in the chat guys, yes sir, एक बार जल्दी से C K OP in the chat. हाँ जी गाइस, अबे ब्रेक होगा यार, ब्रेक होगा। तुम तुम एक चीज सोचो, तुमसे ज्यादा ब्रेक की तो मेरे को मच रही होगी, मैं खड़े होके पढ़ा रहा हूं, लेकिन मेरे को नहीं मच रही, because I know that bro break जो है ना हो जाएगा। अभी जो ना एनर्जेटिक हो गए बच्चों के लिए ये चीज कंप्लीट करनी है पहले, ठीक है। तो जो भी काम करो शिद्दत से करो, it's very necessary. चलिए गाइस बहुत बढ़िया, ठीक है, yes sir. So at point A, ठीक है। अरे देखो मैं कुल मिला के इस पूरी बात को समझा दूं, यहां पर से अपन पता क्या प्रूव करना चाह रहे हैं, यहां पर से बेसिकली अपन एक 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 ट्राई दे रहे हैं, ठीक है। समझना कि भाई साहब मेरे लिए जो ना लेकर के हर जगह पर मैं जो भी देखूं, मैं एक बस चीज देख रहा हूं कि अगर मेरी मैकेनिकल एनर्जी ना, if that is equal to potential energy plus kinetic energy, ये हमेशा कांस्टेंट आना चाहिए, ठीक है। ये क्या आना चाहिए, हमेशा कांस्टेंट आना चाहिए। ये चीज का अपन चेक करना निकले इस एक एक्सपेरिमेंट के थ्रू, जो कि एक थियोरेटिकल वेरिफिकेशन भी दे रहे होंगे अपन, ठीक है। So this comes in the board exams as well, ठीक है। So it's a very important thing, तो इसको अपन लोग कहीं से भी छोड़ नहीं सकते। चलो आ जाओ, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो अपन सबसे पहले तो स्टार्ट करते हैं विद द पॉइंट ए। सरल है, सिर्फ पॉइंट बी कठिन है, ठीक है, पॉइंट ए। अब मेरे को एक बात बताओ, तुमने एक यहां से जगह से पॉइंट ए एकदम टॉप पे बात हो रही है ए की, ठीक है, तुमने क्या किया, एक पार्टिकल को ऐसे फेंका है, तो इसकी जब तुमने यहां से फेंका होगा तो इसकी कुछ ना कुछ जो है ना लेकर के एक तरीके से हम लोग बोल सकते हैं, ठीक है, कि when you have like just thrown that thing, ठीक, अच्छा सॉरी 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 रुक जाना, वो ड्रॉप हुआ है भाई, दैट्स लाइक ड्रॉपिंग, ठीक है, तो वो ड्रॉप हुआ है, ठीक है। तो इस जगह पर मैं बोल सकता हूं, ठीक है, कि इस जगह पर एट दिस पॉइंट, ठीक है, जब वो यहां पर होगा, ठीक है, ए पॉइंट पर, तो उसकी कोई वेलोसिटी तो थी नहीं, उसकी कोई वेलोसिटी तो थी नहीं, ना फाइनल ना इनिशियल, कुछ भी नहीं, क्योंकि वो तो वो तो ड्रॉप ऑटोमेटिकली हुआ है। तो उस हिसाब से मैं अगर बात करूं तो काइनेटिक एनर्जी तो क्या ही होगी, जब उसकी वेलोसिटी जीरो है तो kinetic energy half M V square क्या हो जाएगी भैया बताओ, जीरो स्क्वायर, तो that's going to be zero only. तो मैंने बोल दिया इसको तो क्लियर क्लियर लिख देते हैं भाई कि अपनी जो ना लेकर के यहाँ पर kinetic energy is equal to zero only, ठीक है। देन पोटेंशियल एनर्जी पे आ जाओ भाई। अब पोटेंशियल एनर्जी का समझना, ये मान लो एच हाइट पर है और इसका जो वेट है वो एच लाइक एम है, ठीक है, तो ये एच हाइट पर है मान लो, तो ये बेसिकली क्या हो जाएगा, एम जी एच हो जाएगा, सिंपल है ना, ये go it's that's like going to be basically M G H, ठीक है, तो ये तो एम जी हो, एम जी एच हो गया, चलो बहुत बढ़िया। अब मैं बोलता हूं चलो अपन लोग सी पॉइंट की भी बात कर लेते हैं। सी पॉइंट की अगर मैं बात करूं अच्छे तरीके से देखना, ठीक है। अच्छा यहाँ पर टोटल एनर्जी क्या होगी, एम ई मेरी के ई प्लस पी होती है, so that's going to be M G H only, ये मेरी हो गई मैकेनिकल एनर्जी इस जगह पर, ठीक है, चलो बहुत बढ़िया। अब यहां से अगर मैं बात करूं सी पॉइंट पे, सी पॉइंट पे मैं जानता हूं यहां तक आते आते, क्योंकि मेरी एच हाइट तो जीरो है, एच तो मेरा इक्वल टू जीरो है, ठीक है, तो मैं यहां से बोल सकता हूं कि मेरी पोटेंशियल एनर्जी तो जीरो हो जाएगी। लेकिन मैं अगर काइनेटिक एनर्जी की बात करूं तो because I just know that कि जब यहां से गिरा था तो इनिशियली जो ना वेलोसिटी कुछ नहीं थी, फाइनल वेलोसिटी कुछ ना कुछ आई है, ठीक है। तो basically I can just say that, ठीक है, कि मेरे को यहां पर से अगर मान लो वेलोसिटी निकालनी है, ठीक है, अगर इस जगह की मेरे को वेलोसिटी निकालनी है, सबसे पहला काम तो यही होता है वेलोसिटी निकालना, तो वो मैं कैसे निकालूंगा, वो अगर मैं निकालने को जाऊंगा तो basically I just know that V square minus U square is equal to two A S, ठीक है। तो अपने पास में क्या क्या गिवन इन्फॉर्मेशन है इस हिसाब से निकाल लेते हैं। वी स्क्वायर अपन को निकालना है तो माइनस जीरो, क्योंकि ये तो अपना जीरो ही था, टू ए को अपन जी रखेंगे और एस को अपन ने इसने इतना पूरा एच ट्रेवल किया तो टू जी एच, तो वी स्क्वायर अपना आ गया टू जी एच, ठीक है, आ रहा है समझ में, तो टू जी एच। अब अगर अपन हाफ एम वी स्क्वायर निकालने जाएंगे तो इसको अपन कैसे लिख सकते हैं, half M into two G H, दो से दो कैंसिल, तो ये आ गया एम जी एच। अरे बाप रे, ये भी एम जी एच आ गया, और इधर पे total zero plus M G H is going to be M G H, तो ये हमारा इधर की भी मैकेनिकल एनर्जी निकल आई। अब हमको नेक्स्ट क्या करना है भैया, अब हमको लेकर के नेक्स्ट जो है ना लेकर के सबसे पहले तो ठीक है, अब हमको उठा करके बेसिकली बी पॉइंट पे करना है। अब मैंने बोला देखो जब ये ऊपर से गिरी होगी, ठीक है, समझना, जब ये ऊपर से गिरी होगी तो इस जगह पर बी पॉइंट पर आई होगी, ठीक है, और मैं ये कह रहा हूं बस कि ये एक्स इसने इतना ड्रॉप देखा होगा, एक्स हाइट का इसने ड्रॉप देखा होगा, ठीक है, तो ये हाइट मेरी ऑटोमेटिकली कितनी हो जाएगी, अगर ये पूरी इन टोटल एच है तो ये मेरी एच माइनस एक्स हो जाएगी। बहुत बढ़िया सर, तो मैं लेकर के आप बोलूंगा, आप अच्छे तरीके से मेरी बात को समझो, देखो समझना बढ़िया तरीके से। सबसे पहले तो इधर पे पोटेंशियल एनर्जी की बात करते हैं। पोटेंशियल एनर्जी कैसे निकालेंगे, हाइट आ रही है एच माइनस एक्स, है ना, इधर से हाइट है एच माइनस एक्स, देख लो यही है कि नहीं है गाइस, ठीक है। तो अपन लोग क्या बोल देंगे इसको, इसको अपन बोल देंगे M G H minus X, ठीक है। अब, अब काइनेटिक एनर्जी की बात करते हैं, यहां से गिरा इधर तक, तो मैं बोलूंगा v square minus u square is equal to two A S. जब मैं रखूंगा तो we square तो मैं निकालूंगा, you square मैं जानता हूं इधर पे जीरो थी तो जीरो, उसके बाद में टू, एक्सेलरेशन मेरा जी है, कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया एक्स करा, तो मेरा v square is basically equal to two g x. तो अगर मैं हाफ एम वी स्क्वायर निकालूंगा तो वो कितना आ जाएगा, दैट्स गोइंग टू बी कितना, half m into two g x, दो से दो कैंसिल, तो ये आ गया एम जी एक्स। बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। तो मेरा ये आ गया एम जी एक्स। चलो अब मैं लेकर के अगर इसे एम जी एक्स निकाल चुका हूं, ठीक है, तो मैं लेकर के बाकी फालतू सारी चीजों को लेकर के जो ना अभी लेकर के हटा देता हूं, ठीक है। So I am removing all this. चलो बहुत बढ़िया गाइस, अभी मैं इस सबको हटा देता हूं, ठीक है। अब मैं अगर इस सबको हटा दिया है मैंने, ठीक है, तो अब मैं निकालूंगा भैया यहाँ पर फाइनल, तो मेरा जो है ना लेकर के पीई प्लस के ई करता हूं, चलो आ जाओ। तो बेसिकली मेरे पास में जो पी है that is M G H minus M G X, और मेरी के ई क्या है एम जी एक्स, ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे, that's also going to be M G H. तो इधर पे भी क्या आ गई भैया लेकर के तुम्हारी mechanical energy is going to be M G H only. तुम देख सकते हो ए या बी या सी हर जगह पर that's going to be same, M G H, M G H या M G H, M D H, M D H, ठीक है। आ गया समझ में? यस समझ में आ गया? जल्दी से बता दो एक बार। अगर सी के देखो भाई एफर्ट्स तो लगते हैं कुछ अच्छा काम करने में, एफर्ट्स तो लगते हैं, that's pretty like clear thing. Law of conservation of energy, energy जो होती है ना उसको क्रिएट किया जा सकता है, can neither be created nor be destroyed, उसको खत्म भी नहीं किया जा सकता, बनाया नहीं जा सकता तो खत्म भी नहीं किया जा सकता, लेकिन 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 but can be transformed, but can be transformed from one form to another, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ेंगे। सो, अब यहां से लेकर के भैया अब एक चीज आ चुकी है पेंडुलम वाली, ठीक। Now we all be studying pendulum. भैया pendulum it's very important thing, क्योंकि ये मैं मुझे ऐसा लगता है, this is my gut feeling that this will come in boards this year, तो it's a very important thing. आंखें वांखें खोल के बढ़िया तरीके से पढ़ना स्टार्ट करना है इसे, ठीक है, आ रहा है समझ में? इसको जो ना बढ़िया तरीके से अगर पढ़ रहे हो तो भाई साहब पहली बात तो आंखें खोल के, दिल खोल के, दिमाग खोल के, कान खोल के अच्छे तरीके से पढ़ना, ठीक है। अगर अभी अपन से स्टार्ट करते हैं, ठीक है, so if we all just start this pendulum, ठीक है, यस समीर, समीर भाई, यस, ठीक है। अब सबसे पहले तो देखो यार इधर पे ये एच हाइट ऐसे आती है, ठीक है, अगर इसे तुम देखोगे, चलो मैं इसे हल्का सा जूम कर देता हूँ, ठीक है, नाइस है। अब देखो गाइस, यस, तो अगर तुम देखोगे, ठीक है, ये एच हाइट इधर पे ऐसे आती है, ठीक है, समझ रहे हो, एच हाइट ऐसे आती है। तो मैंने बोला देखो ए पोजीशन पे अगर मैं बात करूं, फर्स्ट ऑफ ऑल इधर पे तो कोई हाइट है ही नहीं, H is equal to zero है, तो मेरी पी तो भाई जीरो ही हो जाएगी। के की बात करूंगा, so that's going to be क्या बता दो, एच डिस्टेंस ट्रेवल करके इधर तक आया होगा, एच हाइट का एक डिस्प्लेसमेंट होगा जो उसने ट्रेवल किया होगा, ठीक है, एम जी एच इसकी हाइट होगी। कैसे भैया, जैसे मैंने भाई V square minus U square is equal to two G H, ठीक है, तो मेरा V square is equal to two G H, ठीक है, और फिर उसके बाद में मैंने अगर इसे ऐसा रखा half M V square, so that's going to be half into M into two G H, तो इसको कैंसिल आउट करके दो से दो, तो ये आ गया मेरा एम जी एच अगेन। तो ये वही तरीके से मैंने यहाँ पर एम जी एच निकाल दिया। तो ये तो तुम समझ गए कि भैया इसमें कैसे एम जी एच निकाला गया। तो अगर इन टोटल में बात करूंगा तो अगेन इसमें भी, अबे ये क्या हो गया, ठीक है, एक second, law of conservation of energy, अच्छा क्लियर ऑल हो गया मेरे हिसाब से, हाँ ये आ गया, ठीक है, चलो ठीक है। तो यहां पर मेरी टोटल एनर्जी क्या आ गई भैया, that's going to be M G H M G H, ठीक है। अब मैं बोलूंगा देखो यहां पर काइनेटिक एनर्जी मेरी जाकर के, क्योंकि मेरा V square like V two मेरा जीरो हो जाएगा, तो मैं अगर इस पर बात करूं, अब देखो यहां तो सिंपल सिंपल है कि ये एम जी एच होगा, ठीक है, क्योंकि एच हाइट पर होगा, सेम इधर पे भी एच हाइट पर होगा तो ये एम जी एच होगा। तो यहां पर हम तीनों जगह पर देख रहे हैं टोटल टोटल एम जी एच आ रहा है। So it's very easy to say that कि भाई साहब पेंडुलम में भी जो ना लेकर के एनर्जी रिजर्व्ड रहती है, कांस्टेंट रहती है, स्टोर्ड रहती है, बराबर रहती है, ठीक है, समझ गए, चलो बहुत बढ़िया गाइस।